अगर तुमने मुझे उस मनी के बारे में सब कुछ सच सच नहीं बताया, तो मैं तबाही मचाना शुरू कर दूँगा। निमबक सेन ने वासु को धमकाते हुए कहा, लेकिन उस मनी के बारे में जानकर आपका कोई भी फायदा होने वाला नहीं है, और वो मनी तो वैसे भी जाग मनी समुदाय के पास है, और उनके पास से मनी को वापस लेना नामुम्किन है। वासु ने संकुचाते हुए कालनाग से कहा, कालनाग थोड़ी देर के लिए सोच में पढ़ गया था, और कुछ भी नहीं बोल रहा था। क्या हुआ, अचानक आप शांत क्यों हो गए, कालनाग बाबा। निम्बक सेन ने कालनाग से पूछा। निम्बक सेन अकसर कालनाग को कालनाग बाबा कहकर भी बुलाता था, क्योंकि कालनाग उम्र में निम्बक सेन से बहुत बढ़ा था, जिस नाग मनी समुदाए की ये बात कर रहा है, उनको मैं भली बाती जानता हूँ, और जब भी उनका नाम सुनता हूँ, तो मेरे सीने में प्रतिशोध की जुआला बढ़क उठती है, कालनाग ने गुसे में कालनाग की आखें गुसे में लाल हो गई, और ऐसा अकसर अकसर तभी होता था, जब कालनाग को बहुत ज्यादा गुसा आता था, सिर्फ निम्बक सेन ही इस बात से परीचित था, और वो जानता था कालनाग का घुसा इस वक्त कुछ भी कर सकता था, इसलिए निमबक सेन कालनाग से कहा आहब शांत हो जाईए और मुझे बताईए कि आखर बात क्या है कालनाग निम्बक सेन को कोई जवाब नहीं दे रहा था तब ही निम्बक सेन वासू पर चिलाते हुए बोला अगर तुमने मुझे उस्मानी के बारे में नहीं बताया तो मैं यहां मौझूद हर इनसान को एकिक करके मौत के खाट उतार दूँगा निम्बक सेन ने गुच्से में वासू से कहा तुम मैं ऐसा कुछ भी नहीं करोगे वासू ने निम्बक सेन से कहा तुम देखते जाओ अब मैं उस मौनी के लिए क्या कुछ कर सकता हूँ हाँ निम्बक सेन ने वासू से कहा और फिर कालनाग की ओर देखने लगा निम्बक सेन ने फिर से कालनाग से कहा कालनाग भाबा आप पूरी बात बताओ कि आखिर हुआ क्या था कालनाग पहले तो शांत खड़ा रहा लेकिन निम्बक से इनके बार-बार पूछने पर कालनाग ने कह 22 आज से कई सो साल पहले की है जब मैं नागमणी समुदाय में ही रहता था मेरा पूरा परिवार नागमणी समुदाय के साथ ही जीवन वैतीद करता था लेकिन एक दिन नागमणी समुदाय और अन्य नागों के कुलों में आप से युद्ध शुरू हो गया पता चला कि नागमणी समुदाय में आप सिर्फ वही रह सकता है जो उनके इकुल का हो इतना कहकर काल नाग फिर चुप हो गया और उसकी आँखें आशूं से भर गई थी आज पहली बार निमबक से इनने काल नाग की आँखों में आशू देखे थे निम्बक से इनने कालनाग से का तो फिर उन लोगों के साथ क्या हुआ जो उस नागमणी समुदाय के कुल के नहीं थे थोड़ी देर रुकने के बाद कालनाग ने का जो लोग उनके कुल के नहीं थे उनने इस तरह से प्रतालित किया गया जिस तरह से कोई सोच भी नहीं सकता वासू ये सब सुन रहा था और उसने काल नाग से कहा तो क्या आप भी उनके कुल से नहीं थे और आपको भी उन लोगों ने प्रतालित किया था काल नाग ने वासू की ओर देखा और बोला हाँ, मैं उनके कुल का नहीं था और उन लोगों ने मेरे पूरे परिवार और मेरे खानदान को मेरे सामने ही दबा कर दिया मुश्किल से हम सिर्फ कुछ परिवारी थे जो उनके कुल से संबंद नहीं रखते थे लोगों ने हमें अपने समुदा और नगर से निकाल दिया और हम लोग दर दर की ठोकरे खाने को मजबूर होगे वासू ये सब सुनकर हैरान था और उसने कालनाग से कहा तो क्या आप नागों में भी ये सब होता है मुझे तो लगता था कि ये सिर्फ हम इंसानों के साथ ही होता है अपने फायदे के लिए लोगों को दोखा देना और कुल जाती और धर्म देखकर भेदभाव करना ये सब तो हम इंसानों में होता है इंसान जहां बहुलता में होता है वहाँ वो कम संख्या में रहने वाले लोगों पर जुल्म करता है ये सब इनसानों में होता है आश्चर है ये सब आप नागों की दुनिया में भी होता है बिलकुल, क्यों नहीं ऐसा बहुत कुछ है जो तुम सुनोगे तो हैरान हो जाओगे तुम इनसान तो बहुत चोटी लड़ाई लड़ते हो हम नागों को तो हर तरह की लड़ाई और हर तरह का संकट जिलना पड़ता है हमारा कोई न्याय करने वाला और कोई बचाने वाला नहीं होता है हमारा समुदाय और हमारा राजाई हमारा न्याय करता है और हमें दंड भी देता है। काल नाग ने उदास होकर वासू से कहा। तो आपके परिवार और आपके कुल के लोगों को नागमानी समुदाई से निकाल दिया। फिर क्या हो? वासू ने हैरान होते वे काल नाग से पूछा। सिर्फ निकाला ही नहीं। हमारी औरतों को भी अपने पास रख लिया। हम लोग दया की भीक मांगते रहे तो हमारे बुज़ूर्गों को पैरो तले रौन दिया। हमारे नौजवान बच्चों को अगनी में जला दिया। हमारे कुल के लोगों को न जाने कितनी रात सब कुछ सहकर कहां कहां नहीं भटकना पड़ा। हर प्रकार का त्रास और संकट हमारे कुल के लोगों को जिलना पड़ा। उन दिनों को याद करते हुए आज भी मेरी रूह काप चाती है। वासू और निम्बक सेन कालनाग की कहानी सुनकर हैरान थे। और एक पल के लिए तो ये सब सुनकर उनका सर भी भारी हो गया था। तबी निम्बक सेन ने कहा, मैं जानता हूं कि नागों में समूदाय ऐसा भी होता है, और भी बहुत कुछ मैंने सुना है, लेकिन आपके सा जोवा, वह अच्छा नहीं हुआ है। ये सब सुनकर निम्बक सेन जैसा दरिंदा भी परिशान हो गया था। तो फिर क्या आप हमें उस नागमणी समूदाय तक पहुचा सकते हैं? वासू ने कालनाग से पूछा, कालनाग ने घूर कर वासू की ओर देखा और फिर बोला, नहीं, जोकि वो लोग बहुत शक्तिशाली हैं, उनकी शक्तियों के आगे कोई टिकता नहीं है, और हमारी और तुमारी तो अकात ही क्या है। कम से कम आप मुझे वहां तक जाने का रास्ता ही बता दीजी, क्योकि मेरे लिए उस मणी तक पहुचना बहत जरूरी है। मणी समुदाय तक पहुचने से पहले ही मार दिया जाता है, और अगर बच गया, तो वो कभी वापस नहीं आता, वो लोग उसे जिन्दा खा जाते हैं। कालनाग ने वासू से का, वही निमबक सेन ने वासू की तरफ देखा और बोला, तुम मुझे उस मणी के बारे में ब तो उस मणी के बारे में कुछ भी पता है कालनाग बाबा। निमबक सेन ने कालनाग से पूछा, नहीं, मैं ऐसे किसी मणी के बारे में कुछ नहीं जानता हूं, मेरे रहते वे तो वहाँ पर ऐसी कोई मणी का जिक्र नहीं होता था, आँ, लेकिन एक मणी जरूर थी, पर व काल नाग ने निम्बक सेन को बताया जरूर ये वासू उसी मनी के पीछे पड़ा है जो नाग मनी समुदाय के राजा के पास रहती है और ये वही हांसिल करना चाहता है। और वर्दान स्वरूप नाग मनी समुदाय के राजा को मिली थी। तुम्हारे और वासू के चाह लेने से वो तुम्हें नहीं मिल जाएगी। उस तक पहुँचपाना असंबाव है। निम्बक सेन पर भी अब उस नाग मनी को हासिल करने का भूत सवार हो गया था। वो कैसे भी करके वासू से पहले वो मनी हासिल करना चाहता था। आज से उस मनी के पीछे सिर्फ तुम ही नहीं मैं भी हूँ और हम में से वो मनी जिसको पहले मिल जाए वो मनी उसकी हो जाएगी। निम्बक सेन ने वासू से कहा। वासू को समझ नहीं आ रहा था कि वो निम्बक से मैं जरूर तुम्हे आजाद करूँगा, लेकिन अभी नहीं, पहले मैं अपने मक्सद में काम्याब होना चाहता। जब मैं अपने मकसद को पूरा करके इस प्रित्वी पर राज करूँगा और पूरी प्रित्वी मेरे अधीन होगी तम मैं तुम्हें आज़ाद करूँगा और उसके बाद मैं उस नागमणी समुदाई पर हमला करके उस नागमणी समुदाई को भी अपने नाम करूँगा और पृत्वी के साथ ही साथ मेरा वर्चस्व उस नागमणी समुदाई पर भी होगा निंबक सेन ने उत्ते जीत होकर का उधर राजकुमारी शालेदी ने एक खास लिपी में संदेश लिक कर तयार कर लिया था शक्ती ने राजकुमारी शालेदी से कहा अब हम पुजा कब करेंगे? और कब इस लिपी का संदेश देविय शक्तियों तक पहुँचेगा। राजकुमारी शालेनी ने उस पत्थर पर खास लिपी में जो कुछ मिली खा था। उस पत्थर के उपर लाल कपड़ा लपेट दिया और एक बड़े से पत्थर के सामने जाकर उस छोटे से पत्थर को रख दिया और बोली बस आज रात हमें यहाँ पुजा करनी होगी और यह ध्यान रखना होगा कि पुजा खत्म होने से पहले तक गलती से भी यह लाल कि अगर ये लाल कपड़ा हट गया तो फिर हमें देविय शक्तियों का संदेश नहीं मिल पाएगा मैं इस पत्थर का ध्यान रखूंगी अब आप जाकर कुछ देर के लिए आराम कर लिजी शक्ति ने राजकुमारी शालेनी से कहा राजकुमारी शालेनी जाकर आराम करने अभी भी उस सपने के कारण डरी हुई थी और उनसे कुछ भी नहीं बोला जा रहा था शक्ति काफी देर तक राजकुमारी शालेनी को समालती रही और थोड़ी दिर बाद राजकुमारी शालेनी ने शक्ति की और देखा और बोली जरूर जरूर कुछ अशुब होने वाल ह मैंने आज एक ऐसा सपन देखा है, जिसने मुझे हैरान कर दिया है, और अगर जो मैंने सपने में देखा है, ऐसा हुआ तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा और सब कुछ नाश हो जाएगा, ऐसा क्या देख लिए आपने देदी, और ऐसा क्या होने वाला है, शक्ती ने डरते राजकुमारी शालिनी से पूछा, मैंने देखा है कि किसी ने हमारी पूजा संपन होने से पहले ही आकर रोक दिये, और जिस कारण से हमें देविये शक्तियों का संदेश भी प्राप्त नहीं हुआ है, और निम्बक सिन ने भी इस प्रित्वी को जीतने के लिए शेतानी य बोली, मतलब अब ये निम्बक सिन कभी मरेगा ही नहीं, और अगर आपका सपना सच हुआ तो सच में ये प्रित्वी खत्मों जाएगी दिदी, ये तो कुछ भी नहीं है, मैंने सपने में पूरी प्रित्वी पर ऐसे लोगों को देखा है, जिनके शरीर पर एक भी कपड़ और सपने में जो मैंने देखा, ये तभी होता है जब… इतना कहकर डर के मारे राजकोमारी शालिनी रुख गई और उसने आगे कुछ नहीं बोला। ऐसा कब होता है दिदी, बोलिए, कुछ तो कहिए। राजकोमारी शालिनी शक्ती को कुछ भी बताने को तयार नहीं थी, और हरवडाते हुए बोली, हमें जल्द से जल्द पूजा करनी होगी, अब सिर्फ देविय पूजा ही हमें बचा सकती है। अगर ये पूजा संपन नहीं हुई तो हमें आने वाले कई महनों तक देविय शक्तियों का संदेश प्राप्त करने के लिए इंतिजार करना होगा सिर्फ आमारे पास आज की रात काई वक्त है। क्या राजकुमारी शालिनी अपनी देविय पूजा में कामियाब होगी। क्या देविय शक्तियों के संदेश के बाद वासू गुफा से सबको आजाद करा लेगा। क्या राजकुमारी शालिनी का सपने के पीछे का सत्य क्य था क्या होगा जब निम्बक सेन और वासू दोनों ही मणी के पीछे पड़ जाएंगे जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पॉकेट एफेमपार रात हो चुकी थी और राजकुमारी शालिनी और शक्ति देव्य पूजा की तैयारियां करने लगी थी राजकुमारी शालिनी सपने की वज़ा से खलबढ़ाट में थी और वो हर काम में जल्दबाजी कर रही थी तब शक्ति ने कहा उस सपने को सपने की तरह भूल जाए दिदी वो सिर्फ एक सपना था और कुछ नहीं नहीं ऐसा नहीं है उसे मैं भूल नहीं सकती वो सपना नहीं बलकि संकेत है क्या गर पूजा पूरी नहीं हुई तो फिर सब पर संकर चा जाएगा राजकुमारी शालेनी ने शक्ति से कहा राजकुमारी शालेनी और शक्ति पूजा की तैयारियों में जुटी थी और उधर निम्बक सेन भी अपना यग्य शुरू करने की तैयारी करने लगा था निम्बक सेन काफी काफी जोर जोर से शैतानी मंत्रों का उच्चारण कर रहा था आखिरी अचानक इसे क्या हो गया? इतनी जोर से मंत्र पढ़कर ये किसे बुलाना चाता है? वासु ने मनी मन में कहा निम्बक सेन आँख बंद करके आसुरी शक्तियों को बुला रहा था और तभी निम्बक सेन ने अचानक से अपनी आँख खोली और वासु को घुरने लगा अब इसे क्या हो गया? ये मेरी तरफ क्यों देख रहा है? वासु ने डरते हुए फिर से मन में कहा वासु को देखते हुए निम्बक सेन की आँख फटी की फटी थी और वो पलक भी नहीं चपक रहा था उसकी आँख खुन के समान लाल हो गई थी निम्बक को देखकर वासु को कुछ समझी नहीं आ रहा था कि क्या बात है निम्बक सेन? तुम इस तरह से मुझे घूर क्यों रहे हो? वासु ने निम्बक से पूछा निम्बक सेन ने वासु की बात का कोई भी जवाब नहीं दिया और अचानक से जोर-जोर से यग्ग में आहुती देने लगा देखते ही देखते जो भूट आसपास अद्रश थे वो सब प्रकट हो गए और काल नाग भी निम्बक सेन के सामने आ गया तयार हो जाओ सब लोग लड़ने का वक्त आ गया है निम्बक ने सब को आदेश देते वे गा कुछी समय में गुफा में अफरात तफरी मच गई और वासू ये समझी नी पा रहा था कि आखिर ये हो क्या रहा है और निम्बक सेन के चहरे पर इतनी घबरहट क्यों है थोड़ी देर बाद निम्बक सेन ने जब अपना यग्य पूरा कर लिया तो खड़ा हुआ और बोला ये लड़का वासू हम सब के लिए परिशानियां लेकर आया है और इसके कारण अब तक के किये कराय पर पानी फिर सकता है निम्बक सेन ने जैसे ही वासू की तरफ इशारा करते हुए बोला तुरंथी सारी हिद्ध्य शक्तियां वासू की और घूर कर देखने लगी आज की रात का समय काफी भारी है अगर आज की रात कट गई तब तो कई सालों तक कोई भी हमारा कुछ नहीं बिगार पाएगा लेकिन अगर आज की रात में कुछ भी गरबर हुई तो फिर समझ लेना तुम सब फिर से उसी नरक लोक में चले जाओगे निम्बक सेन ने आशूरी शक्तियों को डराते वे कहा डर के मारे सारी आशूरी शक्तियां वासू पर एक साथ आकरमण करना चाहती थी तबी निम्बक सेन ने कहा रुक्चा, अगर तुम ने ऐसा किया, फिर तो घोर संकट हमारे उपर आ जाएगा तुम सब ऐसा नहीं कर सकते हैं, हम इसे जान से नहीं मार सकते हैं आसूरी शक्तियां वासू को मार देना चाहती थी, वहीं वासू ने निम्बक सेन से कहा आखिर अब क्या हुआ निम्बक सेन, और तुम इन लोगों को मेरे खिलाब भढ़का क्यों रहे हो मैं इने भढ़का नहीं रहा हूँ, लेकिन मुझे ये संकेत मिला है कि तुम हमारे काल बनकर इस गुफा में आये हो, और आज की रात बेहत कठीन है आज कुछ ऐसा होने वाला है, जिससे तुम मुझ पर विजए प्राप्त कर सकते हो और मुझ पर विजए प्राप्त करने का मतलब है, इन सभी आसुरी शक्तियों का अंत निम्बक सेन ने वासु से कहा ये सब नाटक बाजी बंद करो निम्बक सेन, तुमने मुझे बांध कर रखाया और अब भला मैं तुम्हारा कैसे कुछ बिगार सकता हूँ वासु ने निम्बक सेन से घबराते वे कहा, इस वक्त गुफा में इतनी अफरा तफ्री मची हुई थी कि हर कोई घबराय हुआ था वही राजकुमारी शालेनी ने पूजा करनी शुरू कर दी थी राजकुमारी शालिनी एक पत्थर को ही देवता मानकर पूजा कर रही थी तब ही शक्ती ने राजकुमारी शालिनी से कहा आखिर हम किस देवता की पूजा कर रहे हैं दिदी? हम शक्ती की पूजा कर रहे हैं इस पत्थर में सभी देव समाए हैं और कोई भी देपता इस पत्थर से अलग नहीं है। ये पत्थर इस गुफा में कब से है, कोई भी नहीं जानता है। लेकिन इस पत्थर के अंदर देविय शक्तियों का भंडार है। समय और उचित तरीके से अगर इस पत्थर को पूजा गया ना, तो इंसान हर जंग जीत सक है। राजकुमारी शालेनी ने शक्ति को बताया। राजकुमारी शालेनी पूजा कर रही थी और शक्ति उस पूजा में राजकुमारी शालेनी के साथ बैठी वी लगातार उस पत्थर को घूरे जा रही थी। राजकुमारी शालेनी ने अपनी आँख बंद कर रखी पत्थर को देखे जा रही थी। एक पल के लिए भी शक्ति की पलक छपक नहीं रही थी। और देखते ही देखते पत्थर से एक रौशनी निकलनी शुरू हो गई थी। ये वो उर्जा थी जो पंदरा साल की शक्ति को मिलने वाली थी। राजकुमारी शालिनी के पास बैठी कर कई और रखो, क्योंकि अगर इसका और उसका मिलन हो गया, तो फिर ये लोग हम को छोड़ेंगे नहीं। घबराते हुए निमबक सेन ने कहा। किसी को भी निमबक सेन की कोई बात समझ नहीं आ रही थी। ये आखिर हो क्या रहा था। वहीं अचानक से वासू के बंदन खुल गए और वासू आजाद हो गया। जैसे ही वासू आजाद हुआ, एक भूत ने वासू को पकड़ने की कोशिश की लेकिन तब ही वासू ने अपनी मशाल उठाई और उसकी उर्जूर से मारी। आह, अब बहुत हुआ, अगर मेरे पास भी आए तो सब को खतम कर वासू ने घुसे में का, उस मशाल की मार इतनी तेज थी कि वो भूत अधिक दूर जाकर गिर गया था। कालनाग ये देखकर हैरान था और बोला, निम्बक सेन आखिर ये क्या है, ये वासू तो पहले से भी ज़्यादा श्रक्तिशाली हो गया है, अगर तुमें भागना ह तो भाग जाओ कालनाग, क्योंकि अब मेरे सामने जो भी आएगा न, मैं उसे छोड़ूँगा नहीं। वासू ने घुसे में कालनाग से कहा, तब ही निम्बक सेन ने एक साथ कई भूतों से वासू पर आकरमन करने को कहा, और जैसे ही उन्होंने आकरमन किया, वासू ने फ क्योंकि अगर ये दोनों मिल गए, तो फिर सब समाप्त हो जाएगा। निम्बक सेन ने कालनाग से विनिती करते वे कहा, क्या हुआ निम्बक सेन, आब तुमारी शक्तियां कहा गई, तुम तो इस पृत्वी पर मौझूद, प्रतेक प्राणी से सबसे अधिक शक्तिशाली हो ना, आज तुमारी आशूरी शक्तियां काम क्यों नहीं कर रही है, कहा गायब हो गई, तुमारी ये शक्तियां, आज तुमारा आंत निश्चित है निम्बक सेन, तुमने लोगों पर बहुत सुल्म कर लिये, और अब उन सब का फल तुम्हें मिलेगा। वासू ने निम् बताओ, तुम इतने बेचैन से क्यों हो? एह, जब मैं यक कर रहा था, तो दैटि शक्तियों ने मुझे एक संदेश दिया, और बताया कि इस वासू को शक्तिशाली बनाने के लिए, गुफा में कोई न कोई शक्ति आ गई है, उस शक्ति की कोई सनरचना नहीं है, और वो कि जो हम चाहते हैं, बेचैन निम्बक ने कालनाग को पूरी बात बताई, इदर राजकुमारी शालेनी की पूजा संपन्न हो गई थी, अब इस पत्थर से ये लाल कपड़ा हटा कर संदेश देखने का समय आ गया, क्या तुम तयार हो शक्ति? राजकुमारी शालेनी ने शक् ने लिखा था, क्या लिखा है दिदी? शक्ति ने उत्साहित होकर राजकुमारी शालेनी से पूछा, इसमें लिखा है कि शक्ति उस तक पहुच गई है, जिसे उसकी जरूरत है, लेकिन तब तक उस शक्ति को मुझे बचा कर रखना होगा, जब तक सही वक्त नहीं आ जाता सही वक्त आने पर वो शक्ति ही इस मुश्किल से सभी को निकाली गी और अभी सही वक्त नहीं आया, राजकुमारी शालेनी ने वो संदेश पढ़कर बताया, ये तो खुशी का मौक आए दिदी, शक्ति ने मुस्कुराते वे शालेनी से कहा, वही राजकुमारी शालेनी के चेहरे पर अभी भी शिकन की रिखाएं थी और उसने बुद्बुदाते हुए कहा आखिर मैं इस शक्ति को समाल कर कैसे रखूंगी जब मुझे पता ही नहीं कि आखिर शक्ति कहा है और किसी रूप में राजकुमारी शालिनी चिंतित थी और वहीं शक्ति पास में बैठी मु अभी देठी शक्तियां इस वासू से लड़ने में असफल हो गई है और अब तो वस एक ही विकल्ब है यह आप अपने नागास्तर का उप्योग करें और इसे अपने पाश में बान ले निम्बक सेंद कालनाक से विनिति करने लगा वहीं वासू इस समय तक हर किसी को समाप् उसके सामने नहीं टिक पा रहे थी निम्बक सेंद अगर तुमने जल्द से जल उन आर्तों का अपनी खैद से नहीं छोड़ा तो मैं तुम्हें भी यहीं मार दूंगा वासू ने निम्बक सेंद को धमकी देते वे का इतना हवा में मत उड़ो वासू क्योंकि अगर एक बा जोड़ने का एक पी रास्ता मैंने ही छोड़ूँगा निम्बक सेंद ने वासू से कहा वासूने निम्बक सेंद की पूरी गुफा में तबही मचा दिधीय। कि तभी निम्बक सेन ने काल नाग से फिर नाग अस्तर चलाने के लिए बोला। काफी सोचने के बाद काल नाग निम्बक सेन की बात मान गया और उसने मंत्रों का उच्चारन करना शुरू कर दिया। जैसे जैसे कालनाग मंत्रों का उच्चारण कर रहा था, वासू की शक्तियां कम पढ़ती जा रही थी। ये, ये मुझे क्या हो रहा है, आखिर अच्चानक से ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरे अंदर से उर्जा निकल रही है, मुझे अपने अंदरी कुछ कमी सी महसूस क्यों हो रही है। निम्बक सेन ने तमाम कोशिश की लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। और फिर वासू ने चिलाते हुए कहा, आ, मुझे छोड़ दो निम्बक सेन, अगर तुम में हिम्मत है तो मुझ से लड़कर दिखा, यू मुझे बार बार बांद कर तुम सिर्फ अपनी कायरता का उधारन दे रहे हो। निम्बक सेन ने वासू की एक भी नहीं सुनी और मंत्रों का उच्छारन करता रहा। तब ही काल नाग ने वासू से कहा, आज शायद तुमें इस नाग पाश में बांद कर मेरा बदला भी पूरा होगी है। तुमने मेरे तमाम नागों को आग में जला कर मार दिया था। जिस तरह से नाग मारी समुदाएं ने मेरे कुल के लोगों को मारा था। वैसे ही तुमने भी मेरे नागों को आग में जला कर खत्म कर दिया था। और देखो, हास तुम ही मेरे कारण कैद में हो और तुमें निकलने का रास्ता भी नहीं मिल रहा है। काल लाग तुम ये गलत कर रहे हो और आप और निम्बक सेन जो भी चाहते हैं मैं वे वेसा नहीं होने दूगा। वासु ने चिलाते हुए कहा, पहले पता तो कर लो कि आखिर निम्बक सेन चाहता क्या है। काल लाग ने मुस्कुराते हुए वासु से कहा, क्या नाख पाश्ते बना वासु खुद को छुडा लेगा। क्या निम्बक सेन के अपरादों का अंत हो पाएगा। आखिर वासू कैसे निम्बक सेन को खत्म करेगा, शक्ती आखिर वासू तक कैसे पहुँच पाएगी, या फिर निम्बक सेन फिर से जीत जाएगा, जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पॉकेट एफ एमपार. आखिर आप ही मुझे बताएं कि इस निम्बक सेन का असल मकसद क्या है। वासू से का, निम्बक सेन के एक नहीं कई सारे मकसद है। वो इस दुनिया पर राज करना चाहता है। वो इस प्रित्वी का सब सिर्फ शक्तिशाली, बलशाली और प्रवुत्षाली व्यक्ति बनना चाहता है। वो चाहता है जिब वो खड़ा हो, तो हर आदमी उसके सामन है। वो अकेला पूरी दुनिया पर राज कैसे कर सकता है। वासू ने कालनाग से का, आस इसलिए तो वो बड़े से बड़ा यग्य करके देत्य और आसूरी शक्तियों का अपने कबजे में करना चाहता है। वो अमरता का वरदान पाना चाहता है। वो दुनिया के हर वैक् लेकिन वो ऐसा क्यों करना चाहता है। वासू ने कालनाग से पूछा। क्योंकि वो चाहता है कि दुनिया से अच्छे लोग खत्म हो जाए। और काली शक्तियों का स्चाशन हो जाए। इनसान के अंदर घमंड इतना बढ़ जाए कि एक इनसान अपने सामने वाले को कुछ भी न समझें। और इनसान खुद को सबसे बड़ा और दूसरे को सबसे छोटा समझें। वो चाहता है कि जूट लोगों की जुबान पर बस जाए। और लोग जूट बोलते वक्त तनिक भी न सूचें। और तो और जूट बोलने के बाद उन्हें पच्तावा भी न हो। ह अच्छी आत्मा को खत्म कर देना चाहता है। यह चाहता है कि कोई किसी इनसान के लिए कुछ भी महसूस न करे। इनसान की संवेदना दूसरे इनसान के लिए मर जाए। वो इनसान और उसके दिल को पत्थर बना देना चाहता है। इनसान कुछ भी बुरा करने और गलत का मेहजे में वासू को बता है। लेकिन अगर ऐसा हो गया तो फिर तो इस पृत्वी पर इंसान तो रह नहीं जाएंगे, बलकि इंसान के भेश में सभी इंसान जानवर हो जाएंगे। पर इस राक्षस निम्बक सेन के हाथों की कटपुटली बन जाएंगे। वासू ने डरते कर देना चाहता है। ये निम्बक सेन काल लाग ने वासू को बताया। लेकिन फिर तो इस प्रिफ्वी पर कोई रह नहीं सकीगा। बुरे लोग तो अच्छे लोगों को मार देंगे। और अगर बुरे लोग अच्छे लोगों को नहीं भी मारेंगे तब भी अच्छा वही निम्बक सेन लगातार यग किये जा रहा था और उसकी आसूरी शक्तियों ने वासू को घेर रखा था। क्या इस प्रिफ्वी को बचाने का कोई रास्ता है। वासू ने उत्सुक्ता से कालनाक से पूछा। नहीं जो शक्तिया इस निम्बक सेन के पास हैं आज इस प तक वो निम्बक सेन से नहीं लड़ सकता है। कालनाक ने वासू को बताया। निम्बक सेन यग्य कर रहा था कि तबी उसकी आँख खुली और उसने घुस्से में कहा। पूरी गुफा में डूंडो वो शक्ति यहीं कहीं है और कभी भी आकर इस वासू से वो मिल सकती है। वो शक्ती एक 15 साल की लड़की के रूप में है। निम्बक सेन मनी मन घबरा रहा था कि कहीं वासू को शक्ती न मिल जाए। निम्बक सेन ने यग्य करते हुए शक्ती को देख लिया था और निम्बक सेन को आसूरी शक्तियों ने ये बता दिया था। इस शक्ती ही निम्बक सेन को आसूरी शक्ती से ये पता चला, निम्बक सेन ने अपने लोगों से तुरंत शक्ती को ढूंडने के लिए कहा, वो 15 साल की लड़की है, इसकी मदद करने वाली है, उसे लेकर आओ, और मेरे सामने पेश करो। कि भले इनसान तुम्हें ने देख सकता, लेकिन ये आसूरी शक्तियां जरूर तुम्हें पहचान लेगी, तुम अंदर उस गुप्त स्थान में जाकर बैठ जाओ, जहां पर तुम्हें कोई देख भी न सके। लड़की जो तेरे गुरू के काम में बादा बनने वाली है। उस भूत ने शक्ति को खीचते वे का। मुझे मत ले जा, दीदी बचाओ, मैंने कुछ नि किया, मैं तो कुछ जानती भी नहीं हूँ, दीदी, दी। शक्ति ने उन भूतों से तेज आवाज में कहा, और राजकुमारी शालिनी को बुलाने लगी। ये तो शक्ति की आवाज है, और ये तो इस तरह चिलना रही है जैसे उन लोगों ने शक्ति को ढून लिया, और उसे अपने साथ लेकर जा रहे हूँ। राजकुमारी शालिनी ने मनी मन कहा, शक्ति लगातार पुकारे जा रही थी और राजकुमारी शालिनी दौरते हुए शक्ति की उर जाने लगी। राजकुमारी शालिनी का दिल बहुत जोर से धक धक कर रहा था, और उसे बहुत डर भी लग रहा था। जैसे ही राजकुमारी शालिनी उस गुप्त स्थान पर पहुँची, तब तक उन्होंने देखा कि एक भूत शक्ती को अपने साथ ले जा रहा था। राजकुमारी शालिनी डर गई और एक पल के लिए तो सुनने सी रहेगी और कुछ भी नहीं कर सकी। मुझे बचा लिजे दिदी, मुझे इन लोगों के साथ नहीं जाना है। शक्ती चिलाती रही लेकिन राजकुमारी शालिनी कुछ भी नहीं कर सकी। वो इतना डर गई थी कि उनके हाथ पाउं काम करना बंद कर चुके थे। शक्ती राजकुमारी शालिनी की पहुँच से दूर निम्बक सेन के पास आ चुकी थी। ये लिजे गुरुजी, आपके लिए उपार। निम्बक सेन ने जैसे उस लड़की को देखा, खुश हो गया, और बोला। तो ये थी वो, जो मेरे काम में रुकावट बन सकती थी। लेकिन अब नहीं, अब मैं अपने मकसद में कामियाब हो करी रहूंगा। अब तक जो शक्ती अद्रिश्य थी, वो अब दिखने लगी थी। शालिनी को भी पता चल गया था, शक्ती में कुछ न कुछ खास था। तबी वासु ने शक्ती को गार से देखा, और वासु को शक्ती के मासुम चेहरे को देखकर दया आने लगी। अरे ये चोटी सी लड़की, तुम्हारा क्या बिगार सकती है निम्बक सेन। वासु ने घुसा करते हुए निम्बक सेन से पूछा, भाईया मुझे बचालो, मुझे बचालो भाईया। शक्ती ने वासु की तरफ देखकर रोते हुए कहा, निम्बक सेन और कालना की आँख खुली की खुली रहे गई, जब शक्ती ने वासु को भाई कहा, मैं जानता था ये वासू पूरी तैयारी के साथ आया है और ये मुझे खत्म कर देना चाहता था लेकिन मैं मुर्ख नहीं हूँ जो इसकी चाल में फ़स जाऊँगा आज देखो ये दोनों ही मेरे कबजे में हैं और अब देखो मैं इस लड़की के साथ क्या करता हूँ निम्बक सेन ने घुसे में वासू की और देखते हुए का वासू शक्ती को पहचानता भी नहीं था और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उस लड़की ने उसे भाईया क्यूं कहा वासू ने निम्बक सेन से विनिती करते हुए का लेकिन निम्बक सेन वासू की बात समझने को तयार नहीं था और उसे लग रहा था कि ये वासू की साफ साफ कोई चाल थी राजकुमारी शालनी मेरे बगर जिन्दा नहीं रहेगी उस लड़की ने चिलाते हुए वासू से कहा जैसे ही वासू ने राजकुमारी शालनी का नाम सुना वो चौग गया और मन में बोला अच्छा इसका मतलब यह है कि राजकुमारी शालनी और इस लड़की का हापस में रिष्टा है मुझे इस लड़की को जरूरी बचाना होगा निम्बक सेन शक्ती की बहाँ इतनी तेजी से पकड़े हुए था कि शक्ती को काफी दर्द हो रहा था और वो बार बार खुद को चुडाने का प्रयास कर रही थी लेकिन निम्बक सेन की मजबूत पकड़ के आगे अपने लोगों से कहकर इसे वहीं भेजते वासु ने निम्बक सेन से कहा तुझे क्या लगता है मैं तेरी दमक्यों से डर जाऊंगा और वो करूँगा जो तू कहेगा अरे यही तो वो लड़की है जो मेरे मकसद में रुकावट बनने वाली थी अगर इसको मैंने मार दिया तो आने वाले समय में कोई भी मेरी रुकावट नहीं बनेगा और मैं इस प्रिथवी को जीत लूँगा निम्बक सेन ने खुशी खुशी कहा तेरा यह मकसद तो मैं काम्याब नहीं होने दूँगा नाक पाश में बन्धे वासू ने खुद को छुडाने की कोशिश करते हुए का उधर राजकुमारी शालिनी का रो रोकर बुरा हल था क्योंकि वो शक्ती को बचा नहीं पाई थी मुझे शक्ती का ध्यान रखना था क्योंकि उस देविय शक्ती ने मुझे खास ये संदेश दिया था कि सही वक्त आने पर इस निम्बक सेन का विनाश होगा और तब तक मुझे शक्ती को समाल कर रखना है लेकिन मैं वो भी नहीं कर पाई राजकुमारी शालिनी ने रोते हुए खुद से कहा राजकुमारी शालिनी बहुत जादा रो रही थी और खुद कोई कोसे जा रही थी अब तो कोई दूसरा विकल्ब भी नहीं है अब आखिर कैसे इन आर्तों आरे स्पृत्वी को निम्बक सेन से कोई कैसे बचाएगा एक ही रास्ता था और वो मेरी गलती के कारण वो रास्ता भी बंद हो गया राजकुमारी शालिनी का रो रो कर बुरा हाल था और उधर निम्बक सेन शक्ती को जोर का तमाचा मारा तमाचे की गूंच पुरी गुफा में गूंच गई और शक्ती निम्बक सेन को घूर कर देख रही थी तू मुझे घूर कर देख रही है मेरा विनाश करने आई थी ना अब मैं तुझे दिखाता हूँ कि मैं तेरा विनाश कैसे करता हूँ इतना कहकर निम्बक सेन ने शक्ती से कहा रुखजा निमखसेंद तु फिर अपनी आखात पर आगया है वासू ने चिलाते वे कहा वासू खुद को छुडाने की बहुत कोशिश कर रहा था वहीं काल लाग से भी विनिती कर रहा था कि वो अपने नाग पाश से वासू को छोड़ दे लेकिन काल लाग वासू की एक भी सुनने को राजी नहीं था वहीं शक्ति को पढ़ने वाले थपड़ की गून सिर्फ गुफा तकी सीमित नहीं थी बलकि वो गुफा के बहार भी जा रही थी एक अगोरी बर्फ से ढखकी चटानों पर तपस्या कर रहा था उसके बालों पर और शरीर पर बर्फी बर्फ थी और वो तपस्या में ओम नमशिवाई चप रहा था तेज हवाई चल रही थी और वो परवत की सबसे उची चूटी पर बैठा तपस्या में लीन था उस अगोरी के माथे पर भस्म लगी वी थी और उसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था इतनी ठंड में जहां इंसान का रुखना नामम्किन था वहाँ वो अगोरी बगएर कपड़ों के तपस्या किये जा रहा था जैसे ही निम्बक ने शक्ती को फिर से थपड़ मारा उस अगोरी की आँख खुल गई और वो गुसे में बोला रुख्या पापी वो शक्ती है तो अपने काल को आवंतरन दे रहा है तेरी हिम्मत उस शक्ती को छूने की भी नहीं है और तूने उस पर हाथ उठा दिया अब तू देख इसका अंजाम क्या होगा वहीं निम्बक सेन के मारने के कारण शक्ती की आँखों से आँसु गिर रहे थे वासु हर संभब कोशिश कर रहा था कि वो कैसे भी करके शक्ती को बचा ले लेकिन चाहकर भी वो खुद को छुड़ा नहीं पा रहा था क्या वासु शक्ती को बचा पाएगा आखिर यह घोरी कौन है इसका शक्ती के साथ रिष्टा क्या है क्या वासु और शक्ती का मिलन होगा क्या कोई वासु की मदद के लिए आएगा वासु कैसे खुद को नाग पाश से छुड़ाएगा क्या निम्बक सेन का अंत नस्दीक है क्या प्रित्वी को तबा होने से कोई नहीं बचा पाएगा जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पकेट एफेमपार मैंने पूरे विश्व को काबू करने के लिए कितनी गोर तपस्या करी है तुझे कुछ पता भी है निमबक ने शक्ती से कहा शक्ती की बाह निमबक कसकर पकड़े हुए था जिस कारण शक्ती को बेंताह दर्द हो रहा था और वो निमबक से खुद को बचाने की गौहार लगा रही थी मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हू निमबक सेन उस बच्ची को छोड़ दो मैं तुमसे वादा करता हूँ इसके कारण तुम्हारे काम में बाधा नहीं आएगी लेकिन अब तुम इसे मत मारो वासू ने विनिती करते हुए निमबक सेन से कहा लेकिन निमबक सेन इस वक्त किसी की भी सुनने को राजी ही नहीं था उसे बस इतना पता था कि वो लड़की निमबक सेन के लिए सबसे बड़ा खत्रा थी और अब उस लड़की के कैद हो जाने से वो खत्रा टल गया था कालनाग बाबा आप तो इस बच्ची पर दया करो आखिर ये छोटी सी बच्ची निमबक सेन का क्या ही बिगाड लेगी कम से कम आप ही इस निमबक सेन को रोको वासु ने कालनाग से विनिती करते विका लेकिन कालनाग ने भी वासु की एक भी नहीं सुनी और नहीं निमबक सेन वासु की सुन रहा था वासू लगातार गुहार लगाय जा रहा था, लेकिन कोई भी सुनने को राजी नहीं था। शक्ती की मदद न कर पाने के कारण वासू मनी मन में खुद को ही कोसे जा रहा था। वहीं जितना ही शक्ती को प्रतालित किया जा रहा था। बर्फ सिठकी पाड़ी पर बैठा अगोरी को उतना यदि कुस्सा भी आ रहा था। जो भी शक्ती को प्रतालित कर रहा है, उसका अंत निश्षित है और हम उसे कभी भी नहीं छोडेंगे। अगोरी ने कहा, इस अगोरी का नाम शिवदास था। शिवदास सभी अगोरियों में सबसे प्रमुक थे और कई सालों से शिवजी की तपस्या कर रहे थे। नहीं इन्होंने बर्सों से अन्न छुआ था और नहीं पानी पिया था। अन अगोरियों की तरह ये शहर शहर जाकर भीक मांगर भरन पोशन नहीं करते थे। बलकि सिर्फ तपस्या के सहारी ही ये अपना जीवन जी रहते। और इसलिए ये बांकी के सभी अगोरियों में सबसे प्रमुक थे। योकि कोई भी नहीं जानता था कि आखिर इतने सालों से शिवदास जिवित कैसे थे। निम्बक सेन जितना ही शक्ती को परिशान कर रहा था। शिवदास का हुस्सा उतना ही बढ़ता जा रहा था। और वहीं थोड़ी देर में अगोरियों की एक बड़ी सी टोली पहाड पर चड़ती हुई चली आई। और वह टोली अगोरी शिवदास के पास पहुच गई। बाबा इस बर्फ से ढखी पहाड़ीों पर आप अपना जीवन कैसे व्यतीत कर लेते हैं। एक अगोरी ने बहत हैरान होते वे शिवदास से पूचा। शिवदास मुस्कुराएं और बोलें क्या तुम लोगों को पता है कि तुम लोगों को यहाँ पर किसलिए बुलाए गया है। सभी अगोरी चुपचाप खड़े थे क्योंकि इन्हें इस बात का बिलकुल भी अंदाजा नहीं था कि इस वक्त सिर्फ वो शिवदास के एक आवान पर क्यों चले आये थे। बाबा ऐसी भी क्या दिक्कत आगे थी जो आपने अचानक से हमें बुला लिया। एक अगोरी ने शिवदास से पूछा। युद्ध करने का वक्त आ गया है। एक पापी का पाप बढ़ चुका है। और अब उसके अंत का वक्त नजदीक आ गया है। शिवदास ने उस अगोरी से कहा। इस वक्त आप सब को कोने कोने से सिर्फ इसलिए बुलाये गया है। क्योंकि आप सब की खास जरूरत है। और आप सभी ये काम कर सकते है। शिवदास ने सभी अगोरियों से कहा। बात क्या बाबाजी। बस आप हमें ये बतलाइए। हम सब आपके लिए जान देने के लिए भी तैयार है। अगोरियों ने कहा। पास की एक गुफा में निम्बक से नाम का एक दुष्ट काफी समय से आसूरी शक्तियों को खुश करने की कोशिश कर रहा है। वह इन आसूरी शक्तियों को खुश करके उन्हें अपने अधीन करना चाहता है। और फिर पूरे विश्व पर राज करना चाहता है वो। शिवदास ने अगोरियों को बताया। ये सुनकर अगोरी एक दूसरे की तरफ देखने लगे। और एक अगोरी हैरान होते वे बोला। तो क्या उसे लगता है कि देव्य शक्तियों से विश्व को जीतने देखी। देव्य शक्तियों के सामने आसूरी शक्तियों की क्या भी साथ है। एक ने एक दिन आसूरी शक्तियों की हार होना निश्षी थी है। लेकिन दिक्कत ये नहीं है, असल में तुम लोगों को बुलाने के पीछे का कारण कुछ और ही है। शिवदास ने सभी की और देखते वेका, हर कोई फिर से एक दूसरे की और देखने लगा, हर कोई ये भी जानता था कि कोई न कोई बहुत बड़ा काम है, जिसके कारण ही शिवदास ने इतनी संख्या में अगोरियों को बुलाया है। अभी तक वो जो भी करना चाहता था, हमें उस बात से अपत्ती नहीं थी, लेकिन अब जो उसने किया है, वो पाप है, और इस पाप की सजा सर्वनाश है। ये कहते हुए शिवदास का घुस्सा साथवें आसमान पर था, और अगर अभी कहीं निम्बक सेन उनके सामने आ जाता, तो वो निम्बक सेन को अवश्य मार देतें। हम सब तैयार हैं, आप बस बताईए हमें चलना का है। अगोरियों ने एक साथ कहा। शिवदास थोड़ी देर तक शांत रहा और फिर उसने उन अगोरियों को पूरी बात बताते हुए कहा, शक्ती से इस तरह से पेश आना हम सब के लिए अपमान की बात है। निम्बक उनके पीछे पीछे चल पड़ी। अगोरियों के पास कई तरह के आउजार थे। कोई त्रशूल रखे था, कोई नुकिले भाले रखे था। किसी के हाथ में चिम्टा था, तो किसी के हाथ में धारदार खंजर था। हर कोई शिवदास के पीछे पीछे उस गुफा की और थोड़ी देर बाद अगोरियों की सेना गुफा के नस्दीक पहुँच चुकी थी। अगोरियों की सेना का हर अगोरी गुसे में था और वो बस गुफा पर आकरमन कर देना चाहते थे। लेकिन बहुत ढूंडने के बाद भी उन्हें गुफा के अंदर गुसने का कोई रास्ता नहीं मिला। आखिर हमें इस गुफा के अंदर प्रवेश कहां से करना है। एक अगोरी ने शिवदास से पूछा अगर रास्ता नहीं मिल रहा है तो इस गुफा को तोड़ कर रास्ता बनाओ और जल्द से जल्द अंदर चलो। क्योंकि इस राक्षस का अत्याचार अगर जल्द खत्म नहीं हुआ तो शक्ति को नुक्सान पहुँच सकता है। शिवदास ने उत्तेजना में आकर का उधर निम्बक सेन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा था और वो शक्ति को प्रतालित ही किये जा रहा था। निम्बक सेन जो भी शक्ति के साथ कर रहा था वासू उसको दिखकर दुखी था। अब तुझे मारने के बाद मेरा ही इस प्रत्वी पर राज होगा। ये कहकर निम्बक सेन मुस्कुराने लगा और शक्ति ने भी निम्बक सेन को देखकर मुस्कुरा दिया। आखिर तुम, तुम क्यों खुश हो रही हो, मेरी जीत की खुशे में तुमारा खुश होना कुछ अशुप संकीत कर रहा है। निम्बक सेन ने घुस्से में शक्ति से कहा, तेरा अंत बहुत नस्दीक आ गया है, तु क्या समझता है, तेरे पाप का घड़ा भरने के बाद भी तुझे छोड़ दिया जाएगा, तुम गलत फहिमी में हो निम्बक सेन, क्योंकि पाप का फल निश्शित समय और दिशा का इ और उसने शक्ति को देखते हुए का, आखिर कौन है तू और ये बता, तुम्हारे सिवार कौन है जो मुझे मारना चाता है, मुझे बताओ, नहीं तो मैं तुझे मारतूंगा, तुम मुझे नहीं मार सकते निम्बक सेन, इस भूल में मत रहना, कि तुमने मुझे कैद कर ल आए, निम्बक सेन, कालनाग और वासु के सिवा, वहां मौझूद हर कोई हैरान था, क्योंकि अचानक से शक्ति ने ऐसी बात कह दी थी, जिस पर किसी को भी विश्वास नहीं हो रहा था, तबी गुफा की दिवार को तोड़ने की, जोर-जोर से आवाजे आने लगी, सभी निम्बक सेन और उसके लोग डरे हुए थे, क्योंकि अगोरी बहुत जादा घुस्से में थे, और इस गुफा को तोड़े रहे थे, लगता है, तू ऐसे कुछ भी नहीं बताएगी, इसलिए तुझे मार देना ही उचित है, निम्बक सेन ने शक्ति से कहा, तू अभी भी क अगोरियों की टोली निम्बक सेन की गुफा में गुज गई, हर तरफ ओम, नमश, शिवाय, और हर-हर महादेव के जयकारे गुझ रहते, और उन अगोरियों ने ऐसे हमला किया था, जैसे वो निम्बक सेन को कच्चा ही चबा जाते, ये, ये कौन सी नहीं बला है, और आख उनी शक्ति निम्बक सेन को दिख कर मुस्कुरा रहे थी। अब निम्बक सेन हड़बड़ी में कुछ भी कर रहा था क्योंकि उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि उसे करना क्या चाहिए। काल नाग के नाग पाश में बना वासू भी छूट गया। अब इन अगोरियों के सामने मेरी एक भी शक्ति काम नहीं करेगी। और अब मैं यहां एक पल भी नहीं रुख सकता। तुम भी मौका देखकर निकल ही जाओ। क्योंकि अब यह लोग हमें छोड़ने वाले नहीं है काल नाग ने निम्बक सेन को समझाते वे कहा। इतने में शिवदास अपनी अगोरियों की सेना के साथ निम्बक सेन के सामने आप पहुँचे। और सभी ने दंडवत होकर शक्ति को प्रणाम किया। अगर यह क्या है यह लोग इस छोटी सी बच्ची को क्यों प्रणाम कर रहे हैं। निम्बक सेन ने मनी मन में कहा। निम्बक सेन के हाथ पाउं काप रहे थे। क्योंकि इस वक्त गुफा में उसके अलावा कोई भी नहीं था। काल नाग मैदान छोड़कर भाग गया था और किसी भी देट्य शक्ति में यह ताकत नहीं थी जो वह अगोरियों को तनिक भी नुकसान पहुचा पाए। निम्बक सेन तुने अपने पाप का घड़ा भर लिया है और अब मौत के लिए तैयार हो जाओ। शेवदास ने निम्बक सेन से कहा वासू अब आज़ाद हो चुका था और उसने दौड़कर शक्ति को अपनी और खीच लिया और शक्ति अब निम्बक सेन की कैप से आज़ाद हो चुकी थी। जैसे ही वासू ने शक्ति का हाथ पकड़ा तब ही वासू के अंदर कई तरग शक्ति आने लगी। वासू को भी इस बात का एसास हो रहा था और वही निम्बक सेन को एसास हो रहा था कि उसका अंत नस्दीक था। आप जानते भी हैं कि आप इस वक्त किसकी कुफा में हैं ये निम्बक सेन की कुफा है और यहाँ पर ऐसी ऐसी देट्य शक्तिया हैं जिनका मुकाबला आप और आपकी सेना नहीं कर सकती हैं। इसलिए मैं कहता हूँ तुम सम मेरे काम में बाधाना बनो और जहां से आये हो वहाँ लाट जाओ। निम्बक सेन तुरंत जाकर शिवदास के पैरों में गिर जाता है और बोला मुझे मुझे माफ कर दीजिए मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी मैं आज से ही सबी गलत कामों को त्याक रहा हूँ और एक समानी इंसान के तरह जीवन वैतीत करूँगा मुझे माफ कर दीजि और तू जो करना चाहता था उसके लिए तुझे मौत भी मिल जाये तो तुझे उसको लेकर आभारी होना चाहिए। निम्बक सेन शिव भक्त के चरणों से उठी नी रहा था और बार बार उनसे दया की भीख मांग रहा था वहीं वासु ने निम्बक सेन से कहा अब तू जल्दी से उन्हों आर्तों और दम्यंती को अपनी कैट से आजाद कर दे नहीं तो तेरा वो हाल करेंगे जो कभी भी क सब नहीं होता और मैं भी अपने मकसद में सफल हो जाता लेकिन तुम दोने गलत वक्त पर आकर सब खेल खराब कर दिया क्या निम्बक सेन आसानी से उन आर्तों और दम्यंती को छोड़ देगा क्या निम्बक सेन का अंत नस्दीक है क्या अगोरी निम्बक सेन के जीवन को देंगे या फिर निम्बक सेन बच जाएगा क्या निम्बक सेन और अगोरियों के बीच युद्ध होगा क्या अगोरियों की सेना वाकई इस निम्बक सेन को खत्म कर देगी जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पॉकेट एफमपार निम्बक सेन को वासू पर बहुत ज़्यादा गुसा आ रहा था क्योंकि उसे लग रहा था कि वासू के कारण ही आज उसकी यह हालत हुई थी मैं जो चाहता था वो नहीं पासका तो मैं तुम्हें भी वो पाने नहीं दूँगा जो तू चाहता है तेरे लिए वो मनी पाना सबसे जरूरी है ना अब तू देख तू जब उस मनी के बिलकुल खरीब पहुचेगा तब भी तुझे मनी हांसिल नहीं होगी तू तामर उस मनी के लिए बटकता रहेगा लेकिन मैं वो मनी तुझे हांसिल नहीं करने दूँगा निमबक सिन ने घुसे में वासू से कहा तू चाहे कितनी भी कोशिश कर ले निमबक सिन लेकिन अंत में जीत सत्य और धर्म की होती है तू असत्य और धर्म के रास्ते पर चल कर जीतना चाहता था और मैं सत्य और धर्म के रास्ते पर चल कर लोगों के कल्यान और खुशी के विका नहीं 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 तू कभी उस मणी को हांसिल नहीं कर पाएगा मैं तेरे रास्ते में इतने दुश्म लाकर खड़ा कर दूँगा जिन से लड़ते लड़ते तेरी उम रिपीत जाएगी लेकिन तू मणी तक नहीं पहुंचेगा तू अभी मेरी शक्तियों को जानता न ही है अगर मैंने एक बार किसी बात कर निरने ले लिया तो फिर उस निरने को कोई भी नहीं बदल सकता है तो सुन ले अब मैं प्रतिग्या करता हूं कि जिस तरह मैं तेरे कारण अपने मकसद में नाकामियाब होकर तड़प रहा हूं उसी तरह तू भी अपने लक्ष तक पहुंचकर तरपेगा निम्बक ने वासू से कहा वासू मुस्कुरा रहा था और उसे लगता था कि निम्बक सेन के चाह लेने से और प्रतिग्या कर लेने से क्या होता है वासू ने निम्बक सेन की और देखकर मुस्कुराते हुए कहा लगता है निम्बक सेन अभी भी तुम तो ये भी चाहते थे न, कि तुम पूरे प्रित्वी पर राज करो, हर इंसान तुमारे कबजे में हो, तुम सब कुछ जीत लो, तुम अमर हो जाओ, और हर किसी को अपने वश में कर लो, ये सब तुम चाहते थे न, आज देखो, तुम कुछ भी नहीं पा सके, तुम ए निमबख से इनने घुसे में अपना मूँ फेर लिया, तुम ने कितनी कोशिशे की, कितनी असूरी शक्तियों को वश में किया, सब कुछ हासिल करने के लिए क्या कुछ नहीं किया तुमने, लेकिन जानते हो, तुमें क्यों कुछ नहीं मिला, यो कि तुमारे अंदर पाप तुम अपने आगे लोगों की नहीं सुन रहे थे और नहीं उनकी भलाई देख रहे थे, जब इंसान सिर्फ अपने बारे में सोचता है, और दूसरे लोगों के लिए सिर्फ बुरा सोचता है, तो सबसे बुरा उस इंसान के साथ ही होता है, जो दूसरों के लिए खाई और इस बात के सबसे सही उधारण तुम ही हो आज तुमने अपना सब कुछ खो दिया निम्बक सेन वासु ने निम्बक सेन को ताने मारते हुए का निम्बक सेन जान चुका था इन अगोरियों के आगे अब उसकी एक भी चलने वाली नहीं थी लेकिन फिर भी अभी तक निम्बक ने उन औरतों और दम्यंती को आजाद नहीं किया था निम्बक सेन अभी भी वक्त है बता दो कि दम्यंती कहां पर है वासु ने तेज आवाज में निम्बक सेन से पूछा निम्बक सेन मुडा और एक अजीब सी हसी हसते हुए बोला दम्यंती, दम्यंती हैं निम्बक सेन बार बार दम्यंती का नाम ले रहा था और हस रहा था पास खड़े अगोरी और शक्ति ये सब कुछ देख रहे थे वासू निम्बक सेन की हसी से डर रहा था और डरते हुए बोला निम्बक सेन दम्यंती का है? हसना बंद करो और मुझे बताओ कि दम्यंती कहां पे? निम्बक सेन हसता ही जा रहा था और चुप होने का नाम ही नहीं ले रहा था वासू के कई बार पूछने के बाद निम्बक सिन बोला तड़प रहे हो ना दर्द हो रहा है ना जो चाहते थे जब वो नहीं मिलता है तो उसका दर्द, उसकी तड़प और कैसी उल्जन कैसी होती है समझा रहा है ना तुमारे कारण मैं भी ये दर्द, ये उल्जन, ये तड़प जिल रहा हूं और अब मैं तुमें भी कभी खुश होने नहीं दूँगा तुम जिस चीज को चाहोगे वो मैं तुमसे च्छीन लूँगा जो तुमें सबसे प्यारी होगी, उसे तुमसे दूर कर दूँगा और तुम ऐसे ही तड़पोगे जैसे मैं तड़प रहा हूं निमबक सेन का गुस्सा अपने चरम पर था तब इस शिवदास ने कहा लगता है तु ऐसे नहीं मानेगा और तुझे अमारा गुस्सा देखना ही है लेकिन ये बात याद रख निमबक सेन अगर मेरा क्रोध बढ़ गया तो तुझे इस जन्म के साथ-साथ अगले कई जन्म तक अमारे प्रकोप का सामना करना पड़ेगा अब तो मौत खरीब ही है अब किस बात का डर मैं निमबक सिन देट्य और तमाम मासूरी शक्तियों पर मेरा राज है मैं ब्रहमबांड को भी हिला सकता हूं और मेरी तमाम मासूरी शक्तियों को ब्रहमा, विष्णू और महिश्ट से वरदान प्राप्थ है और ये सारी दित्यों शक्तियां मेरे कबजे में है। अभी तो तुम सबने मेरी शक्तियों का सिर्फ नमूना ही देखा है। अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि असल में मैं क्या हूँ। निम्बक सेन ने घुस्से में कहा और यग्ये के पास बैठ कर शैतानी मंत्रों का उच्छारन करने लगा। वासु ये देखकर हैरान था क्योंकि वो नहीं चाहता था कि फिर से निम्बक सेन कुछ देत्यों को प्रकट करें और फिर से लड़ाई हूँ। मैं आप सब अगोरी बाबा को प्रणाम करता हूँ। आप सब हमें बचाने के लिए आए इसके लिए मैं आप सब का अभारी हूँ। लेकिन अब अगर इस निम्बक सेन के पापों की सजा दिने में हमने दिरी कर दी तो फिर ये निम्बक सेन फिर से कोई न कोई अपना रंग दिखा देगा। आप सब मार्ग दर्शन करें। वासु ने विनिती करते हुए अगोरियों से कहा। शिवदास का घुस्सा चरम पर था। उनकी आखे लाल थी और उनके चेहरे पर लगी भस्म किसी को भी डरा सकती थी। हम सब तुम्हें बचाने के लिए नहीं, बलकि शक्ती के लिए आएं। शक्ती हमारे लिए आराद दिया है। और अगर कोई हमारी शक्ती का आहित चाहेगा, तो हम उस वैक्ती को नहीं छोड़ेंगे। शिवदास ने घुसे में कहा, पास खड़ी शक्ती सब कुछ सुनकर मुस्कुरा रही थी। और वही वासु को शिवदास की कोई भी बात समझी नहीं आ रही थी। लगता है, तुम्हारा ब्रह्म अभी तक दूर नहीं हुआ है वासु। शक्ती ने वासु से कहा, मैं कुछ भी समझ नहीं पा रहा हूँ, मुझे ये सब कुछ बड़ा ही अजीब सा लग रहा है। वासु ने शक्ती की तरफ देखकर मुस्कुराते वे कहा, निम्बक सेन इस वक्त मंत्रों से देथिश शक्तियों का आवान करने में लगा हुआ थ था, क्योंकि इस से यग्य देव का अपमान होता और फिर उस अगोरी की अब तक की की हुई सारी तपस्या देकार चली जाती। इसलिए सभी निम्बक सेन के यग्य पूजन के खत्म होने का इंतजार कर रहे थे। शक्ती ने निम्बक सेन की और देखा और फिर वासु से ब अपमान होगा और एक बार दिव शक्तियां तुम से रूट गई तो फिर तुम्हारी जिंदगी में कश्ट के सिवाए कुछ भी नहीं बचेगा और तुम्हारी जिंदगी से रस गायब हो जाएगा। वासु सत्य को सुनने के लिए बेताब था और वो जानना चाहता था कि आखर ऐसा कौन सा सत्य था जो शक्ति उसे बताना चाहती थी। वासु पहले ही शक्ति और अगोरियों के बीच भक्त और भगवान का रिष्टा देखकर परिशान था। आप जो भी बताएंगी मैं उसका जिक्र कभी भी कहीं भी नहीं करूँगा। वासु ने शक्ति को व जो तुम में है, मैं वो शक्ति हूँ, जो इन अगोरियों में है और इनके तप में है, मैं वो शक्ति हूँ, जो इस निम्बक सेन के देत्यों और आसुरी शक्तियों में है, मैं वो शक्ति भी हूँ, मैं देव में भी हूँ और दानव में भी हूँ, मैं इंसान में भी मैं वो शक्ती हूँ जिसकी हर किसी को जरूरत है और जो हर किसी के पास है। शक्ती ने अपना रूप विस्तार करते हुए वासु को बताया। जैसे जैसे शक्ती ने अपना रूप विस्तार किया, वो बच्ची से अपने असल रूप में आ गई। वासु ने जैसे ही शक्ती को देखा वो हैरान रह गया और वहीं अगोरियों ने शक्ती का ये रूप देखकर उन्हें दंडवत प्रणाम किया। अब वासु भी समझ गया था कि शक्ती कोई साधारन लड़की नहीं बलकि देव्य रूप थी। सभी लोगों ने शक्ती को प्रणाम किया और शक्ती ने वासु की तरफ मुस्कुराते विद्धिक कर कहा। याद रखना मैं सिर्फ शक्ती हूँ, कोई देवी नहीं। देवी तो सर्व शक्ती होती है। मैं उस देवी का ही एक छोटा सा अंच हूँ, उसके अंदर की एक छोटी सी शक्ती हूँ, जो इस पूरी स्रिष्टी के अंदर है। और आप तुम सोचो, वो देवी जिसके अंदर अंगीनत शक्तियों का भंडार है, वो कितनी ज्यादा शक्ती शाली होगी। वासू की आँखे ये सब देखकर फटी की फटी रह गए थी। लेकिन अभी भी उसके मन में कई तरह के प्रशन चल रहे थे। वासू ने शक्ती से कहा, लेकिन इन अगोरी बाबा को कैसे पता चला कि आप यहाँ पर हैं, आखिर आपको इनकी जरूरत क्यों पड़ गई। कई शक्तियां हासिल की हैं, जिनसे हम शक्ती से जुड़ सकते हैं। तुम भले इस बात को अभी नहीं स्विकार करोगे, क्योंकि यह अनुवव करने की बात हैं, और इसे माखिक रूप से समझाया नहीं जा सकता है। लेकिन हम अगोरियों के अंदर आम इनसानों से अताह शक्तियों का भंडार होता है। हमारी उर्जा बची होने के कारण हम शक्ती से जुड़ पाते हैं और तब कर पाते हैं। और जैसे ही हमें पता चला कि हमारी शक्ती पर कोई अत्याचार कर रहा है तो हम शक्ती को बचाने के लिए अपने प्राणों की बली देने यहां आगे। इतना कहकर शिब्दास ने फिर से शक्ती को प्रणाम किया और शक्ती फिर से मुस्कुराने लगी। ऐसा नहीं है वासू कि सिर्फ इंसानों के लिए ही नियम बनाएगे हैं। हम देव्य शक्तियां भी नियमों के तहत ही चलते हैं। बलकि इंसान तो रोज नियम को तोड़ता है और उसे नियमों के तूटने का फर्क भी नहीं पड़ता है। लेकिन हम देव्य शक्तियां हर नियम को पूरा करने के लिए बाद दे हैं और प्रकृति का ये नियम है जिसकी मौत जब जैसे और जिसके हाथ लिखी है उसी से होगी इसलिए इतना अत्याचार होने के बावजूद मैंने निम्बक सेन का कुछ भी नहीं किया और इन अगोरियों को यहाँ बुलाया क्योंकि मैं भी नियम के तहट बंधी हुई हूँ मैं चाहूं तो निम्बक सेन को कपका मार सकती थी लेकिन ये दुनिया समय और नियमों के हिसाब से चलती है और मैं उसी के लिए बाद दे थी शक्ती ने वासू को समझाते विका उधर निम्बक सेन ने शैतानी मंत्रों के उच्चारण की गती को और भी बढ़ा दी थी और इधर वासू शक्ती की बात सुनकर हैरान था शक्ती ने जो कुछ भी अब तक वासू को बताया था वो सब सुनकर वासू को अपना सिर भारी भारी लगने लगा था तब ही अचानक वासू को ऐसा लगने लगा उसने अब तक शक्ती की जो भी बात सुनी थी वो सब कुछ वासू भूलने लगा है वासू शक्ती के द्वारा बताई गई बातों को बार बार याद करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वासू को शक्ती की बताई उई बात याद नहीं आ रहे थी. तब ही अचानक से कई सारे राक्षस निंबग से इनके सामने प्रकट हो गए, और निम्बक से इनने अपनी आखें खोली वासू बार बार शक्ति की बताईईवी बातों को याद करने की कोशिश कर रहा था लेकिन उसे कुछ भी याद नहीं आ रहा था क्योंकि शक्ति ने अपनी शक्तियों का प्रेयोक करके वासू को सब कुछ भुला दिया था ए देट्टि शक्तियों और देट्टियों तुम सब मेरे आवान पर यहां आये हो। अब तुम सबको मेरे अनुसारी कारी करना होगा और इन सब अगोरियों को जल्द से जल्द खत्म करना होगा। निंबक सेन ने देट्यों को आदेश देते हुए का। जैसे ही निंबक सेन ने देट्यों को आदेश दिया, वो अगोरियों पर हमला करने के लिए तैयार हो गए। वहीं शुदास ने निंबक सेन से का। क्या शक्ति अपनी शक्तियों से निम्बक सेन को मारेगी आखिर और कब तक वासु को इस गुफा में रहना पड़ेगा क्या निम्बक सेन बच जाएगा जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पॉकेट एफेमपार शिवदास ने निम्बक सेन को चेतावनी दे दी थी लेकिन निम्बक सेन मानने वालों में से नहीं था आपको मेरे बले और बुरे की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है अब तो आप सब बस अपनी चिंता करो क्योंकि इन आशूरी शक्तियों का मकाबला कोई भी नहीं कर सकता है निम्बक सिन्ने गुस्से में कहा शिवदास और सारे ही अगोरी निम्बक की बात सुनकर हसने लगे और एक अगोरी बोला तो इन आशूरी शक्तियों से हमें डरा रहा है तुझे पता भी है कि हम लोग रोज ऐसी आशूरी शक्तियों से खिलते हैं और इन शक्तियों में इतना दम नहीं है जो हम अगोरी को मार सकें। तुम सब इस बात का इंतिजार कर रहे हो। जाओ और अपनी आसुरी शक्ति से इन सब अगोरी को खत्म कर दो। निमबक सेन ने घुसे में अपने डेट्य शक्तियों से कहा। निम्बक सेन इतना ज्यादा घुस्से में था कि वो सही और गलत में फैसला नहीं कर पा रहा था। निम्बक सेन ने जैसे ही आदेश दिया एक देट्य जिसके पास अताः शक्तियों का भंडार था उसने अगोरियों पर आक्रमन कर दिया और तभी शिवदास के एक सेवक ने उस देट्य पर अपने चिम्टे से वार कर दिया ओम नमस्षिवाय हर हर महादेव उस अगोरी ने जोर से चिलाया उस चिम्टे के वार से वो देट्य तुरंथ ही मर गया निम्बक सेन की पहली आसूरी शक्ति कुछी मिनटों में नाकाम हो गई थी और तभी उस अगोरी ने निम्बक सेन को ताने मारते हुए का तो देख ली अगोरियों की शक्ति तुम हमें जितना कमजोर समझते हो हम उतने कमजोर नहीं है देख ले तुँ अपनी चीस आसूरी शक्ति पर भेहत भरोसा करता है उसे मारने में हमें तनिक भी देरी नहीं लगी अगोरी की बात निम थुली शक्तिंगों को भी मारं दिया एक से तक निम्बक dziсят कोई भी हठियार काम नहीं कर रहा था वासु को सब देखकर काफी मजा रहा था और तब वहाउटने हस्ते हुए कहा मैंने आज तक तुम्हारे जेसा मुर्ख नहीं देखा निम्बक सेन। तुम इतनी बार हार चुके हो और तुम जानते हो कि तुम्हारी जीत होने वाली नहीं है। फिर भी तुम बच्चों की तरह हार मानने को तैयार नहीं हो। निम्बक सेन और अगोरियों में लडाईयां होती रही। लेकिन उन देख्य शक्तियों की अगोरियों के आगे एक भी न चली। कुछ देख्यों को अगोरियों ने भाले से मार दिया था तो कुछ को तर्शूल से मार दिया। हर तरफ खूनी खून बिकरा पड़ा हुआ अब बोलो निम्बक सेन आप तुम्हारे पास ऐसी कौन सी शक्ति है जिससे तुम हमें डराना चाहते हो शिवदास ने निम्बक सेन का मजाख उडाते वे का निम्बक सेन के पास इस बात का कोई जवाब नहीं था क्योंकि धीरे धीरे उसके सारे यातियार और शक्तियां खत्म हो चुकी थी और उसके पास अब कोई भी विकल्प नहीं बचा था अगोरियों ने उसके सारे सपने पर पानी फेर दिया था कि तभी जैम वहाँ पर अपने साथ कई लड़कियों को लेकर आगिया आपके कहें अनुसार मैं पहाड़ी के नीचे से उन तमाम लड़कियों को लेकर आगिया हूँ जिनका इस दुनिया में कोई नहीं है अब आप इन सब के साथ चाहे जो कर सकते हैं आपको रुकने वाला कोई नहीं होगा निमबक सेंसे कहकर जैम हसने लगा जैम जिन लड़कियों को पहाड़ी के नीचे से उठा कर लाया था वो उससे दया की भीक मांग रही थी लेकिन जैम ने उसकी एक न सुनी ये सब क्या है? ये लोग कौन है? और ये लड़का आपके सामने अभी तक है? आपनी स्वासू को खत्म नहीं कि आप तक? क्या आप अपना मकसद भूल गए है? जैम ने निमबक सेंसे कहा थोड़ी देर तक खड़े रहने के बाद जैम को भी एहसास हो गया था कि कुछ न कुछ जरूर गलत हुआ है और अब वो डर के कारण बहकी बहकी सी बाते कर रहा था जैम के बार बार पूछने पर निमबक सेंसे ने कहा सब कुछ खत्म हो गया है अमारा मकसद, अमारा सपना सब तूट गया है अब अमारे पास हार के सिवा कुछ भी नहीं है जैम जयम ने जैसे ही निम्बक सेन की आँखों में आसू देखे, वो उन आसूं को पोचते हुए बोला हम अपने मकसद को जरूर कामियावी तक पहुचाएंगे, अब इतनी दूर आने के बाद आप हार नहीं मान सकते हैं, इन लोगों से मत डर ये, ये वासू, ये अगोरी, ये हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे बले ही जयाम ऐसी बाते कर रहा था, लेकिन उसे भी कहीं न कहीं पता था, अब कुछ भी नहीं हो सकता था तब ही निम्बक सेन अपने जूटे आसू बहाते हुए अगोरियों के सामने हाथ जोड़ कर कहने लगा मैं आप सबसे हाथ जोड़ कर विनिती करता हूँ, ये मुझे एक मौका और दे दीजे, मैं अपने आप को सुधार कर अपने पापों का प्राश्चित करना चाहता हूँ, मुझे पता है, मैंने जीवन में सिर्फ गलतियों के सिवाए कुछ नहीं किया है, लेकिन अब उन ग इसी से हाथ जोड़ कर विनिती कर रहा था, तब ही शिवदास ने कहा, तुम्हें एक नहीं, इससे पहले कई बार माफ किया जा चुका है, तुम्हें कई बार माफी दी जा चुकी है, इसलिए आज तक तुम जिन्दा हो, वरना पता नहीं कब कम मर गए होते, और अगर एक पर फिर से हमने तुम्हें छोड़ दिया, तो तुम फिर इससे भी बड़े पाप करोगे निम्बक, अगोरी जानते थे कि निम्बक सेन के आंसू घड़ियाली आंसू थे, और वो सिर्फ बचने के लिए रो रहा था, जिससे फिर से वो अपना आतंक पहला सके और आने वाल या नहीं, ये भी वासू ही ते करेगा। निम्बक सेन तुरंत ही वासू के पास गया और उसके हाथ पाऊं जोड़ने लगा। वासू ने निम्बक सेन से कहा, दम्यन थी और वो आरते कहा पर है, अब तो उन्हों आरतों को छोड़ दो। निम्बक सेन कुछ देर तक सोचत क्यों न करना पड़े। लेकिन मुझे मरना नहीं है। सबसे पहले तो तुम उन आरतों को भार लेकर आ। और तभी मैं सोचूँगा कि आखिर तुम्हारे साथ क्या करना है। वासू ने निम्बक सेंद से कहा। निम्बक सेंद दौडता हुआ एक कोठरी में गया इसे थलपा थलपा कर मारेंगे। वासू ने शक्ति की और देखते हुए कहा। वही काल कोठरी में माजूद निम्बक सेंद बाहर की बातें सुन रहा था। और जैसे ही उसने वासू की बात सुनी वो सहम गया। और जिन आरतों और दम्यंति को वासानी से वासू के हाथ में सौपने वाला था अब उसने आरतों को भी रोक लिया। उसने उन सभी आरतों को रोक कर फिर से शैतानी मंत्रों का उच्चारण करना शुरू कर दिया। जिसके बात सभी आरतों का चेहरा एक सा हो गया और सभी आरते खू बहू दम्यंति नजर आने लगी। अब इस वासू के बच्चे को पता चलेगा जो मेरे साथ साजिश करना चाहता है। उसके साथ मैं क्या करता हूँ अब ये दम्यंति को नहीं टून पाएगा। निम्बक सेन ने हसते हुए का। तबी निम्बक सेन सभी आरतों के साथ बैठी एक ऐसी आरत के पास किया जिसके हाथ में एक छोटा सा बच्चा था जिसे पैदा हुए एक साल भी नहीं हुआ होगा। और निम्बक सेन ने बच्चे को छीनते हुए का, यह बच्चा अब मेरे पास ही रहेगा, और अगर तुम मेंसे किसी ने भी वहां मूँ खोला, तो मैं इस बच्चे को मार दूँगा। निम्बक सेन ने घूरते हुए सभी औरतों से कहा। जैम भी निम्बक सेन के साथ ही था और उसने भी कई अन औरतों के बच्चों को उनसे छिन लिया था। इन सब बच्चों को पैदा हुए अभी साल भर भी नहीं हुआ था। लेकिन निम्बक सेन और जयम इन बच्चों को ऐसे चीन रहते जैसे वो कोई बच्चे नहीं बलकि कोई वस्तू हो। निम्बक सेन तू अपनी मौत की देहलीस पर खड़ा है लेकिन तू अभी भी राक्षसी पन से बाज नहीं आ रहा है। तू जो कर रहा है न उसका अंजाम सोच। तूने जो जो पाप की है उन सब की सजा एक न एक दिन तो मिलेगी। एक औरत ने निम्बक सेन को डराते वे का। उस औरत का इतना कहना था कि निम्बक सेन ने अचानक उस औरत को घायब कर दिया। सभी औरते ये देखकर दंग रह गई और निम्बक सेन ने चिलाते वे का। अगर तुम में से किसी ने भी मेरे साथ गदारी करने की कोशिश की तो तुम सब के साथ भी यही होगा जो इस हारत के साथ हुआ है। औरते डरी वी थी। वही वासू दम्यंती के आने का इंतजार कर रहा था और वासू ने कहा आखिर इस निम्बक सेन को आने में इतनी देर की हो गई। कहीं वो फिर से कोई साजिश करने की तो नहीं सोच रहा है। शक्ती ने वासू की तरफ देखा और मुस्कुराते वे कहा। बहुत जल्दी निम्बक के पाप शरम पर होगे। फिर देखना ये कोई भी साजिश को अंजाम देने के भी खाबिल नहीं रहेगा। इतने में तमाम औरते गुंगट लटकाए सब के सामने आ गई। और साथ निम्बक सेन भी आ रहा था। वहीं जयम इन औरतों के बच्चों को अंदर कैद किये वे बैठा था। जैसे ही वासू ने इन औरतों को देखा तो वह खुश हो गया। वो सभी औरतों के पास गया और बोला दम्यंती तुम कहा हो दम्यंती मैं वासू हूँ आगया अब हमा दम्यंती का है। वासू ने कई बार पूछा लेकिन किसी ने कोई जवाब नहीं दिया और वो सब चुपचाप खड़े रहे। वासू दम्यंती से मिलने के लिए बेताब था लेकिन इतनी आरतों के बीच में दम्यंती कहा थी इसका कोई पता नहीं चल रहा था। आप सब लोग अपना गुंगट क्यों नहीं हटा रही है। वासू ने उन आरतों से कहा। पहले तो वो आरते चुप रही और फिर वासू के बार बार कहने पर उन आरतों ने अपना गुंगट उठाया और जैसे ही वासू ने उन आरतों को देखा वो देखकर हैरान रह गया। हर आ मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। निम्बक सेन हस रहा था और बोला। हुहाहाहा। बस मैं तुम्हारे अंदर यही तड़ब देखना चाहता हूं वासू। अभी तु मैंने बस तुमसे बदला लेने की शुरुवात की है। आगे आगे देखो होता है क्या। शक्ती और अगोरी भी ये दिखकर हैरान थे। और शिवदास ने निम्बक सेन से कहा। अब तुम सिर्फ हमारा समय बर्बाद कर रहे हो। अगर तुमने चुपचाप इन ओरतों का आजाद नहीं किया। तो फिर क्या तुम मुझे मार दोगे। लो मार दो लेकिन ध्यान रहे। इसके बाद इन ओरतों में कौन दम्यंती है ये तुम लोगों को कभी भी पता नहीं चल पाएगा। निम्बक सेन ने ताने मारते हुए अगोरी से कहा। तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगे। तुम्हें बताना ही होगा कि दम्यंती कहा है। वासु ने निम्बक सेन से कहा। निम्बक सेन हस रहा था क्योंकि एक बार फिर से बाजी उसके हाथ में ही थी। और निम्बक सेन के अलावा, ऐसा कोई भी नहीं था, जो आरतों को उनका अपना चेहरा वापस दे सके. आखिर तुम्हें अब क्या चाहिए निम्बक सेन, मैं तुम्हें सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन तुम दम्यन्ती और इन ओरतों को छोड़ दो, अब बस बहुत हुआ. वासु ने निम्बक सेन से विनिती करते वे का, ठीक है, तुम जैसा कहते हो, मैं वैसा ही कर देता हूँ, लेकिन इसके लिए तुम सब को मेरी एक शर्त माननी होगी. निम्बक सेन ने अगोरियों को देखते वे अपनी बात कही, एक भी अगोरी निम्बक सेन के सामने जुकना नहीं चाहता था, और वो निम्बक सेन की एक भी शर्त मानने को तयार नहीं था. अगर मेरी ये शर्थ पूरी नहीं की गई तो फिर तुम इन में से एक भी आरत को नहीं बचा पाओगे और अपनी दम्यंती को भूली जाओ निम्बक सिन्ने वासु की और देखते वे का हम चाहें तो तुझे अभी यहां खत्म कर सकते हैं जिस तरह तेरे पूरे देखते सामराज्य का नाश किया है वैसे ही अगर तुने हमारी बात नहीं मानी तो तुझे यहीं पर भस्म कर देंगे शिवदास ने चिलाते वे का अगर आपको लगता है क्या आप मुझे भस्म कर सकते हैं तो कर दीजिए लेकिन फिर इन औरतों को इनकी असल पहचान कैसे वापस देंगे इनकी असल पहचान तो मेरे हाथ में है निम्बक सेन ने मजाक उड़ाते वे का आखिर अब निम्बक सेन ऐसी कौन सी शर्ट रखने वाला था क्या वासू के लिए और एक मुसीबत सामने खड़ी थी क्या निम्बक सेन अपनी शर्ट के कारण जीत जाएगा दम्यंती वासू को मिलेगी भी या फिर नहीं क्या निम्बक सेन से बचने का कोई और रास्ता भी था क्या निम्बक से औरतों को उनका असली चहरा लाटा देगा जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पाकेट एफेमपार निम्बक सेन अच्छे से जानता था कि जब तक ये लोग इन औरतों को नहीं छुडा लेते हैं तब तक वो निम्बक सेन का कुछ नहीं कर सकते थे वहीं अगोरियों को इस बात की कोई फिक्र नहीं थी और वो निम्बक सेन को भस्म करने के लिए तैयार थे जैसे ही निम्बक सेन ने भस्म करने की बात कही शिवदास ने अपने कमंडल से जल लिया और मंत्रों का उच्चारण करने लगा ये देखकर निम्बक सेन डर गया और बोला अगर मुझे कुछ भी हुआ तो ये सब औरतें हमेशा ऐसी ही रहेंगी और इनके बच्चे भी तुम लोगों को मिल नहीं पाएंगे इसलिए इस अगोरी को रोको वासू नहीं तो मैं मरने से पहले सब कुछ बरबाद कर दूँगा वासू निम्बक सेन को घूर कर देख रहा था और जैसे ही अगोरी शिवदास निम्बक सेन पर वो जल फेकने वाला था तब ही शक्ती ने कहा रुख जाएए अभी इसके पापों की सजा मिलने में वक्त है हमें इसकी शर्ट माननी ही होगी शिवदास रुख गया और निम्बक सेन की हसी फिर से लौट आई और वो जोर जोर से हसने लगा मैं जीत गया मैं जीत गया मुझे कोई भी शक्ती मार नहीं सकती है मैं निम्बक सेन हूँ और मैं इस पूरे प्रित्वी को एक दिन जीत लूँगा निम्बक सेन ने हस्ते हुए गा निम्बक सेन अपने में ही फूले नहीं समा रहा था और उसे लग रहा था कि उसने पूरे जहां को जीत लिया हूँ तब ही शक्ती ने गुस्से में आकर गा अपनी जीत का इतना भी जश्न मत मनाओ निम्बक्सेन अगर तुम्हारी मौत अभी लिखी होती तो उसे कोई नहीं रोख सकता था तो मैं शुक्र मनाना चाहिए कि तुम्हारी अभी मौत लिखी नहीं है लेकिन ये याद रखो तुम अमर नहीं हो और तुमारी भी एक नएक दिन मौत निश्शित है मैं कभी नहीं मरूँगा मैं अमरता का वरदान प्राप्त करूँगा मैं देवताओं को अपने वश में करूँगा मेरा लक्ष मैं कभी नहीं बोल सकता हूँ निम्बक्सेन ने घूरते हुए शक्ती से कह तुम्हारी ये इच्छा कभी पूरी होने वाली नहीं है निμबक सेन। शक्ति ने मुसकुराते हुए निमबक सेन से का जैसे मैंने अब तक तुम लोगों से वो सब करवाया है जो मैं चाहता था वैसे ही मैं वो सब हांसिल करूंगा जो मैं चाहता हूँ निम्बक सेन ने सभी की ओर घूर कर कहा ठीक है निम्बक सेन फिलाल तो तुम अपनी शर्ट बता आखिर तुम अब क्या चाहते हो शक्ती ने निम्बक सेन से पूछा अलाकि शक्ती को पहले से ही पता था कि निम्बक सेन क्या चाहता था मैं चाहता हूँ कि मेरी सभी देद्ध शक्तियों को फिर से जीवन दिया जाए और मेरी शक्तियों को वापस किया जाए मैं इस गुफा से दूर चला जाऊंगा और कभी इधर नहीं आऊंगा लेकिन मैं मरना नहीं चाहता हूँ अगोरियों ने शक्ति की तरफ देखा और साफ इंकार करते हुए कहा नहीं ये कता ही नहीं हो सकता है और हम इन आसूरी शक्तियों को वापस इसके कबजे में नहीं देंगे ठीक है फिर मुझे भी मार दो और मैं इनके बच्चों और इन औरतों को मार देता हूँ निमबक सेन ने धंकी देते हुए अगोरियों से कहा निमबक सेन और अगोरियों में काफी बातचीत होने के बाद शक्ति ने कहा ठीक है तुमें वो सबी शक्तियां वापस मिल जाएगी लेकिन ये याद रखना कि अगर तुमने इस दुनिया को नुकसान पहुँचाना चाहा तो फिर उसका अंजाम बहुत बुरा होगा थोड़ी देर बाद शक्ति के कहने पर निमबक सेन को उसकी शक्तियां वापस दे दी गई और तब इस शक्ति ने निमबक सेन से कहा निमबक सेन आज में तुमें एक श्राब देती हूँ अगर तुमने आज के बाद किसी भी औरत के लिए बुरा सोचा और उसे गलत निगा से देखा और उसका गलत इस्तमाल किया तो ये सारी शक्तियां उसी समय तुमसे दूर चली जाएंगी निमबक सेन ने जैसे ही ये सुना वो हैराम रह गया और थोड़ी देर बाद अगोरी शिवदास ने शक्ति से कहा मेरे कमंडल से निकला मंत्रो चारित जल वापस नहीं जा सकता है मुझे इसका इस्तमाल कहीं न कहीं करना ही होगा निमबक सेन ने जैम को बाहर बुलाया और जैम से उन औरतों को उनके बच्चे वापस करने को खा थोड़ी देर में सभी औरतों को अपनी पहचान वापस मिल गई वासू वासू मुझे बचा लो वासू दम्यंती दोड़ते हुए आई और वासू के गले से लिपट गई हर किसी के लिए ये भावुक पल था क्योंकि काफी कोशिश करने के बाद आज वासू और दम्यंती एक दूसरे से मिले थे वहीं अन्य आरते भी अपने बच्चों को अपनी गोद मिले कर खुश थी हर आरत अपने बच्चे को प्यार कर रही थी और हर किसी के लिए पल बहत खुबसूरत था क्योंकि हर किसी को निम्बक सेन की कायद से आज़ादी मिलने वाली थी तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया वासू, मेरे कारण तुम अपनी मणी भूल गए और यहां मुझे बचाने के लिए आगे मैंने कभी ये सोचा भी नहीं था, कोई मेरे लिए इतना करेगा मेरे भाई के सिवा मेरे लिए इतना कोई नहीं सोचता था लेकिन तुमने मुझे बचाने के लिए अपनी जिंदगी तक दाओं पर लगा दी वासू। दम्यंती ने वासू की आँखों में देखते विका। वासू भी दम्यंती को देखे जा रहा था। दोनों ही एक दूसरे की आँखों में देखे जा रहे थे। तभी दम्यंती वासू के करीब आई और उसके गले से लग गी। दम्यंती सभी के सामने वासू के बहुत करीब आ गई थी। सभी ने ये देखकर अपना चेहरा फेर लिया और हर कोई वासू और दम्यंती के लिए खुश था। सबी दम्यंती और वासू के प्यार को समझ चुके थे। वासू ने दम्यंती को पाने के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया था। मैं, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं वासू? तुमने मेरे लिए जो भी किया, उसे मैं कई जन्म लेकर भी चुका नहीं सकती हूं। जानते हो वासू, निम्बक सेन ने हम औरतों को कैद सिर्फ अपनी मनमानी के लिए नहीं किया था। बलकि ये औरतों की पवितर ओर्जा का इस्तमाल कर इस दुनिया पर काबू पाना चाता था। लेकिन तुमने इसका ये गलत मकसद पूरी तरह से तभा कर दिया वासू, मु कुराहट दिखकर लग रहा है कि आज मेरी सारी महनत कामियाब होगी। हर औरत वासू की प्रशंसा कर रही थी। और एक औरत ने कहा अगर तुम जैसे लोग इस प्रिथवी पर हो जाए तो एक भी औरत का नहीं अपमान हो और नहीं एक भी औरत को कश्ट मिले। लेकिन अब बंद करो इस वासू की तारिफ करना। ये वासू मेरे सामने कुछ भी नहीं है। वो तो अगर ये सब लोग आकर इसकी मदद नहीं करतें तो ये भी तुम लोगों के साथ यहीं कैद में होता। निम्बक सेन ने घुसे में कहा। किसी भी औरत ने निम्बक सेन की किसी भी बात का कोई जवाब नहीं दिया दम्यंती तुम इन सभी औरतों को यहां से निकाल कर बाहर ले जो वासू ने दम्यंती से कहा दम्यंती उन सभी औरतों के साथ गुफा से बाहर जाने लगी और आज सभी औरतों की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था रुक जाओ जब तक मै मैं यहां से जाने नहीं दूँगा। पहले मैं यहां से निकलूँगा। निम्बक सेन ने कहा। सभी और दम्यंती वहीं रुख गई। और फिर निम्बक सेन वहां से निकलने की तैयारी करने लगा। मैं वापस जरूर आऊंगा वासू, तुमसे मेरा बदला अभी पूरा नहीं हुआ है, और एक दिन मैं तुमसे अपना बदला जरूर लूँगा, वो जो मणी तुम हासिल करना चाहते हो, उसे भी मैं तुमसे छीन लूँगा। ये कहकर निमबक सेन गुफा से बाहर की और जाने लगा, मुझे भी यहां से बाहर निकालिये गुरुदेव। जैयम ने परेशान होते हुए निमबक सेन से कहा, निमबक सेन ने पीछे मुल कर देखा और फिर अगोरी से बोला, वो जल आप इसके उपर डाल कर इसे बस्म कर यह जैयम मेरे किसी काम का नहीं है, और यो मेरे काम का नहीं, उसे मैं जिन्दा नहीं रखता। ये सुनकर जैयम को बहुत जादा गुसा आगया और उसने गुसे में कहा, धोखेवास, दुष्ट, तुझे अपने आगे मेरी जान की कोई फिक्र नहीं है, तुने मुझ से अ महां से जा चुका था जैयम ने निम्बक सेंट से खुद को साथ ले चलने के लिए काफी बार विनिदी की लेकिन निम्बक सेंट ने एक भी न सुनी और जैयम ने बोला तू सिर्फ खुद कोई शक्तिशाली समस्ता है ना निम्बक लेकिन तू याद रख तूने जो मेरे के साथ गुफा से बाहर जा रहा था तब ही जैम ने कहा अगर मेरे बैटे का सबसे बड़ा दुश्मन कोई होगा तो वह अपसे तु ही होगा तू अपनी मौत की पितिक्षा कर बहुत जल्द मेरे जैम के कंदे पर हाथ रखा और कहा नजाने तुम्हें ये सीख क्यों नहीं मिली कि अगर हम बुरे लोगों के साथ रहते हैं तो हमारा भी बुरा ही होता है। जैम ने वासू की और देखा और हाथ जोड़कर रोते हुए माफी मांगने लगा। मुझे मुझे माफ कर दो मैंने उस दुष्ट पापी नीच के कहने पर तुम्हारे साथ चल किया तुमसे जूट बोला। मैं जानता हूँ मैं माफी के काबिल तो नहीं हूँ लेकिन मरने से पहले मैं तुमसे हाथ जोड़कर शमा मांगता हूँ। काश आपने उसे पहले पहचान लिया हुता। जैम का रोरोकर बुरा हाल था और वासू को भी कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। वासू भी नहीं चाहता था कि जैम की मौत हो लेकिन नियम के आगे वो मजबूर था। और अब जैम की मौत निश्यत थी। जैसे ही अगोरी शिवदास जैम को भस्म करने वाले थे। जैम ने वासू को अपने नस्दीक बुलाया और कहा। आप तो किसी का वादा निभाने के लिए अपनी जान की भी कुर्वानी दे देते हैं। आज मैं आपसे एक वादा मांग रहा हूँ। आज आप एक काम मेरा कर दीजी। वासू ने जैम के हाथ पकड़े और बोला बताओ जैम आखिर तुम चाहते क्या हो। जैम ने कहा, मेरा बेटा है अविनव, मैं चाहता हूँ वो आपकी संगत मेरे। मैंने संगती का असर देख लिया है और मैं जानता हूँ कि अच्छी संगती का नतीजा आपको सम्मान और टेम दिलाता है। और बुरी संगती सिर्फ अन्त। जिस तरीके से मेरा अंत हो रहा है मैं नहीं चाहता हूँ मेरे बेटे का अंत भी उसी तरह हो इसलिए आप मुझसे वादा करिये कि आप उसे अपने पास रखकर जीवन में एक अच्छा और नेक इनसान बनाएंगे वासू ने जैम की बात माल ली और उसे वादा करते हुए कहा तुम चिंता मत करो जैम मैं उसे बुराईयों से दूर रखकर अच्छे रास्ते की और ली जाँगा और तुम्हारे परिवार की जिम्मेदारी भी मेरी ही है इसके बाद अगोरी शिवदास ने जैम पर मंतरों से उच्चारित जल फेक दिया और देखते ही देखते जैम जल कर भस्म हो गया वासू की आख कुछ देर तक जैम पर हिटिकी रहेगी तब ही शक्ती ने आकर वासू से कहा वासू यही जीवन का नियम है जो आता है वो जाता है हर जीव जो प्रित्वी पर आया है वो जाएगा तुम भी जाओगे बस फर्क इतना है कि कोई जल्दी जाता है तो कोई थोड़ा से देरी से जाता है तुम्हें परिशान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि प्रकिर्टी के नियम के आगे किसी की भी चलती नहीं है कुछ देर बाद अगोरी और शक्ती उस गुफा से चले गए और बाकी औरतें भी गुफा से निकल कर अपने अपने घर की ओर जाने लगी वासू और दम्यंती ने एक दूसरे को गले से लगा है और फिर उस गुफा को अलविदा कहते हुए वासू मुस्कुरा कर बोला जीवन कितना अजीब है यहां कब क्या होता है किसी को नहीं पता होता मणी को ढूंडते ढूंडते हमें क्या कुछ जानने और देखने को नहीं मिला यही हमारा जीवन भी है हम तमाम उम्र न जाने क्या-क्या ढूंडने और पाने की चाहत रखते है और अंत में हमें तरह-तरह के अनुवब मिलते रहते है और हम जीवन से सीखते रहते है वासू और दम्यन्ती गुफा से बाहर कदम रखने ही वाले थे कि तभी एक उरत ने वासू को पीछे से आवाज लगाई रुख जा वासू उस उरत को देखकर वासू चौग गया और उसके कदम वही थम गए आखिर कौन थी वो आरत जिसे देखकर वासू चोग गया क्या वासू और दम्यन्ती गुफा से बाहर नहीं जा पाएंगे अब कैसे ढूंड पाएगा वासू मनी को क्या वासू जैम को दिया हुआ वादा निभाएगा क्या निम्बक सेन वासू से मनी चीनने की कोशिश करेगा अब मनी हासिल करने के लिए वासू को किस कठिनाई से गुजरना होगा जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पकेट अफेमपार वासू को आवास देकर रोकने वाली औरत और कोई नहीं बलकि राजकुमारी शालिनी थी अरे राजकुमारी शालिनी आप? वासू ने चौकते वे शालिनी को देखकर कहा राजकुमारी शालिनी मुस्कुराई और बोली तो आखिरकर तुमने सब को बचा ही लिया वासू वासू भी राजकुमारी शालिनी को देख कर मुस्कुराया और दम्यंती को राजकुमारी शालिनी के बारे में बताते वे बोला राजकुमारी शालिनी ने हमारी बहुत मदद की है अगर वो ना होती, तो मैं कपका जान गवा चुका होता दम्यंती। दम्यंती भी राजकुमारी शालिनी को देखकर मुस्कुराई और फिर वासू ने राजकुमारी शालिनी को उनकी दीवी चादर देते हुए कहा। इस चादर ने मेरी कई तरीकों से जान बचाई है, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, शायद ये चादर नहीं होती तो मैं आज जिन्दा नहीं होता, ऐसा नहीं है, तुम एक सहासिक युवक हो वासू, तुम्हें कोई भी ताकत नहीं मार सकती है, क्योंकि तुम लड़ना जानते हो, तुम अपनी हार नहीं मानते हो और जीत के लिए तुम्हारी जिद्धी तुमें जीत दिलाती है, राजकुमारी शालिनी ने मुस्कुराते हुए वासू से कहा, मैं किसी से कुछ जीतना नहीं चाहता था राजकुमारी शालिनी, मैं तो बस उन लड़कियों और आर्टों को बचाना चाहता था जिन पर अत्याचार हो रहा था और आगे भी मैं ऐसा ही करूँगा वासु ने राजकुमारी शालिनी की ओर दिख कर कहा राजकुमारी शालिनी वासु से बहुत प्रभावित थी क्योंकि आज इतनी बड़ी जीत होने के बाद भी वासु के मन और दिल में थोड़ा सा भी एहम भाव नहीं था इस चादर की जरूरत तुमें बहुत ज्यादा पढ़ने वाली ये वासु इसलिए आप से ये चादर तुम ही रखो वैसे भी मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं है राजकुमारी शालिनी ने चादर वासु को देते वे कहा व लिए हमें इस गुफा को बंद कर देना चाहिए राजकुमारी शालिनी ने वासु से कहा थोड़ी देर बाद वासु दम्यंती और राजकुमारी शालिनी ने मिलकर उस गुफा के दर्वाजे को पत्थरों से बंद कर दिया और फिर वहां से अपनी अपनी मंजिल की और जा जैम ने मुझसे वादा लिया है कि मुझे उसके बेटे का ख्याल रखना है और अगर मैंने वो वादा नहीं निभाया तो मुझे अंदर ये अंदर बहुत कश्ट होगा वासू ने राजकुमारी शालिनी से कहा जैसे ही वासू ने ये बात कही दम्यंती की बोहें तन गई और दम्यंती ने वासू से पूछा तो तुम फिर से अपनी जरूरतों को बूल कर दूसरों की मदद करने के लिए जा रहे हो इसमें नाराज होने वाली क्या बात है दम्यंती मेरा सबसे बड़ा धर्म है दूसरों को किये हुए वादे को सबसे पहले निभाना चाहे मुझे मु वासू की बात ठीक नहीं लग रही थी और उसे लग रहा था कि ऐसे तो वासू दूसरों की मदद ही करते रह जाएगा और कभी अपने बारे में सोचेगा ही नहीं दम्यंती ने वासू को समझाते वेगा तुम्हें दूसरों की चिंता छोड़ पहले अपने बारे में सोचन नहीं जाता है। वासू ने दम्यंती की तरफ घूर कर देखा और बोला मेरे पास देने के लिए मेरा विश्वास है। भले ही मैं एक आम इंसान हूँ लेकिन मैं अपनी बुद्धी और विश्वास से तो लोगों की मदद कर सकता हूँ न। पर इस वक्त मेरे लिए सबसे जर कर उसके बेटे ने भी तुम्हें धोखा दिया तो क्या करोगे। राजकुमारी शालेनी ने वासू से कहा। वासू किसी की भी बात सुनने को तयार नहीं था और वो बस अविनप से मिलना चाहता था। थोड़ी देर बाद राजकुमारी शालेनी वहां से चली गई और ना वासू को गलत नजर से देखने लगे। कोई भी वासू से बात नहीं कर रहा था और वासू किसी से भी जब अविनप के बारे में पूछता था तो वो गुस्से से अपना मूँ फिर लेता था। आप सब लोग अविनप के बारे में बताने से कत्रा क्यों रहें। वासू न ये लोग अभी भी गरीबी में जीवन व्यतीत कर रहे थे। गाउं के सभी लोग एक दूसरे से परिचित थे। और जैम को लेकर गाउंवालों में पहले से काफी गुसा था। देखिए आप सब लोग मेरी बात को समझेए। आविनव से मिलना मेरे लिए बहुत जरूरी है। आप लोग मेरी मदद करें। वासू ने हाथ जोडते हुए उन गाउंवालों से कहा। जो भी गाउंवाले उस बजार में थे वो वासू को घूर घूर कर देख रहे थे। क्योंकि अब तक उन्होंने वासू जैसा इंसान नहीं देखा था। आप लोग मुझे घूर घूर कर देखना बंद कीजिए। और ये बताईए कि मुझे जैम का लड़का अविनव कहां मिलेगा। वासू ने गाउंवालों से फिर से कहा। वासू के कई बार बूचने के बावजूद भी किसी भी गाउंवाले ने अविनव के बारे में कुछ भी नहीं बताया। जिस जैम के बेटे के साथ उसके गाउंवाले ही नहीं खड़े हैं। आखिर उसके लिए तुम्हे इतना परिशान होने कि क्या जरूर थे वासू। दम्यंती ने परिशान होते वे वासू से कहा। मही वासू ने देखा काफी देर से एक लड़का वासू का पीछा कर रहा था। वो बाजार से ही वासू के पीछे लगा हुआ था और जब जब वासू उसकी तरफ देखता था वो लड़का नजरे फेर लेता था। वासू अब यहां से चलना चाहिए। हमें यहां कोई अविनव मिले वाला नहीं है। दम्यंती ने फिर से वासू से चलने की इच्छा जाहिर की। दम्यंती नहीं चाहती थी कि वासू अविनव से जाकर मिले। दम्यंती चाहती थी कि जल्दी से वासू अपने मनी को हासिल करके इंदरपूरम पर राज्य करे। और दम्यंती से विवा करके उसे इंदरपूरम की बिर्णाई बनाए। जब दम्यंति बार बार वासू से चलने को कहने लगी तो वासू को उस्ता आ गया और उसने दम्यंति से कहा अगर तुम्हें जाना एं तो तुम जा सकती हो दम्यंति लेकिन मेरे लिए मेरे काम से ज़्यादा ज़रूरी दुसरों को किये हुए वादे हैं और मैं अविनब को ढूंड करी रहूंगा वासू ने दम्यंती से तेज आवाज में बात की जो दम्यंती को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा वहीं वो लड़का अभी भी वासू का पीछा कर रहा था आखिर ये लड़का तब से मेरा पीछा क्यों कर रहा है मुझे ये पता करना होगा आखिर ये चाहता क्या है वासू ने मनीमन कह थोड़ी देर बाद वासू दम्यंती को लेकर एक पेड़ के पीछे चिप किया और उस लड़के के सामने से अचानक वासू और दम्यंती गायब हो गए। वो लड़का वासू और दम्यंती को ढूंडते हुए आगे बढ़ा और तभी वासू ने उसे पीछे से पकड़ कर कहा। तुम इतनी देर से हम लोगों का पीछा क्यों कर रहे हो। आखिर तुम चाहते क्या हो। जब वासू ने उसे पीछे से पकड़ा तो वो लड़का डर सा गया और बोला मैं आपको कोई नुकसान पहुचाना नहीं चाहता हूँ। मैं तो आपकी मदद करना चाहता हूँ। वासू ने उसकी गर्दन पर भाला रखा हुआ था और तभी वासू ने उस भाले को हटाया और बोला मदद कैसी मदद तुम हमारे लिए क्या करना चाहते हो मैंने बजार में देखा आप अविनव से मिलना चाहते हैं न आपको उसके पिता जैम नहीं आ भेजा है मैं और अविनव काफी समय से अच्छे दोस्त है लेकिन गाउवालों की वज़े से हम अब एक दूसरे से मिलनी सकते हैं आविनव के दोस्त अरुन ने वासू से कहा लेकिन ये गाउव के लोग अविनव का नाम सुनकर इतने घुसे में क्यों आ जाते हैं वासू ने अरुन से पूछा हलाकि वासू इस बात से वाकिफ था और उसे अंदाजा था कि शायद जैम की हरकतों के कारण ही उसे और उसके बेटे अविनव को इस गाउव में पसंद नहीं किया जाता था और तब ही अरुन ने कहा अविनव के पिता ने गाउवालों के साथ बहुत बुरा किया था वो हमारी बहनों और माताओं को अपनी तलवार के दम पर यहां से ले जाता था और इस गाउव की जिस भी लड़की को वो ले जाता था न वो आज तक लाटकर वापस नहीं आई इतना कहकर अरुन रोने लगा क्योंकि उसने भी जैम के कारण अपनी बहन खोई थी वासू जैम को अच्छे से जानता था और इसलिए वो अरुन के नजदिक आया और बोला क्या तुम मुझे अविनब के घर तक पहुचा सकते हो अरुन ने कुछ देर सोचा और फिर बोला अगर गाउवालों को पता चल गया तो मुझे और मेरे परिवार को भी वैसी अलग-अलग कर देंगे जैसे उन्होंने अविनब के परिवार वालों को किया है वासू अरुन के डर को समझता था वो जानता था इतने छोटे से गाउं में कभी भी कोई आपसी मतबिद करने से पहले कई बार सूसता है और अगर ऐसे में अरुन और उसके परिवार वालों ने गाउंवालों के विपरिच जाकर कुछ किया तो गाउंवाले अरुन के परिवार को भी अलग कर देंगे तुम मुझे चुपके से उसके घर के नजदीक पहुचा दो मांकी का हम खुद दिख लेंगे वासू ने अरुन से कहा अरुन वासू की बात मान गया और अविनप का घर बताने के लिए आगे आगे चलने लगा रास्ते में अरुन ने वासू से कहा जब उसके घर पर जाना तो थोड़ा सतर कर रहना वासू ने हिच किचाते वेगा क्यों? आखिर अविनप से डरने की जरुरत क्या है? अरुन ने वासू को समझाते वेगा क्योंकि उसके माता-पिता के पापों के सजा अब उसे मिल रही है कोई ने कोई उसके घर पर जाकर उसकी माँ या फिर उसके साथ बत्तमिजी करता है। आप जब भी अविनव के घर के नजदीक जाना सतर्क रहना। क्योंकि आब अगर कोई भी उसके घर के नजदीक होता है न तो अविनव उस पर हमला कर देता है। उसे लगता है सामने वाला उसके परिवार को नुकसान पहुचाने के लिए आए। का घर हमें कहीं नहीं मिला। दम्यंती ने शक भरी निगाहों से कहा। दम्यंती तुम हर बात को घलत नजदेरिये से देखना बंद करो। मैं जानता हूं अक्सर ऐसा ही होता है जब हम पहले से किसी बात के लिए नकारात्मक हो जाते हैं तो फिर उस काम से जुड़ी हर बा करीब जाने लगा और दम्यंती उसके पीछे पीछे थी तब ही दम्यंती ने वासु से कहा। तुम उस लड़के की बात भूल गये क्या। उसने साफ साफ कहा था कि जब भी अविनव के घर के पास जाना सतर करहना। मुझे सतर करहने की कोई जरूरत नहीं है। मैं जब उस वासु की बातों से खुश नहीं थी। उसे लग रहा था कि वासु अच्छा बनने के कारण खुद के लिए मुसीबत खड़ी कर रहा था। और ये उसकी सबसे बड़ी बेवकुफी थी। वासु हात में भाला लिए अविनव के घर के करीब बढ़ता जा रहा था। और उस निकलने लगा। तब ही उसकी माँ शानती उसके सामने आकर खड़ी हो गई और बोली मैं तुम्हें कभी भी अपने पिता जैम की तरह नहीं बनने दूगी। तुम बगएर तलवार के ही अपने दुश्मन से बात करोगे। अविनव ने अपनी माँ की तरफ देखा और लुगों को चैन नहीं आया है और आज देखो ये फिर से आगे। वासू अविनव के घर के करीब बढ़ता चला रहा था। अपनी माँ को किनारे करते हुए अविनव ने कहा आप हट जाये। जब तक मेरी तलवार इन गाउवालों से बात नहीं कर लेती तब तक इनके प्रकत करने के लिए गाउवाले वासू का विरोध करेंगे। जानने के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पाकेट एफम पार। अविनव काफी जादा गुस्से में था और उसने वासू को मारने के लिए तलवार भी उठा ली थी। वहीं वासू भी हाथ में भाला लिये आगे बढ़ा जा रहा था। अगर जरा भी आगे बढ़े तो तुम सोच भी नहीं सकते तुम्हारे साथ क्या होगा। अविनव ने वासू की गरदन पर तलवार रखकर कहा। दम्यंती डर गई थी। आप इस तरी हैं इसलिए मैं आपका सम्मान करता हूँ लेकिन अगर आप इन्हें बचाने के लिए आगे बढ़ी तो फिर मैं कुछ भी कर सकता हूँ इसलिए दूर रही है। अविनव ने दम्यंती से कहा। वासू ने अपना भाला जमीन पर छोड़ दिया और बोला। तुम तो काफी चतुर और बातों के खिलाड़ी निकले अविनव लेकिन मेरी गरदन पर तलवार रख चुका होता। तुमलों ने हमारे सिदेफं का फायदा उठा लिया है।रे अधियर कम से कम अब तो हमें चेहन वहफिते जी लेने दो। अभीनव ने भावक होकर कहा। जैसे ही वासू ने अविनव खेंग के चहरे पर भावकता दे कि वासू ने अविनव को अपना परीच जैसे ही वासू ने अपनी बात कही तो अविनव ने अपनी तलवार हटा ली और वासू ने अविनव से अब तक की सारी बात कह डाली मतलब मेरे पिता अविनव ने वासू से पूछा अविनव की आँखों में आसू थे और वो अपने पिता की मौत से दुकी था वासू ने जैम को किये हुए वादे के बारे में भी बताया और बोला मैंने तुम्हारे पिता को वादा किया है कि मैं तुम्हे अपने साथ रख कर एक नेक और अच्छा इंसान बनाओगा इसलिए तुम्हें मेरे साथ चलना होगा क्योंकि मैं कभी भी वादे को नहीं तोड़ता हूँ लेकिन मैं अपनी माँ को अकेला छोड़कर यहां से कहीं नहीं जा सकता हूँ अब तो मेरे पिता भी नहीं है और इस गाउं में मेरी माँ का ख्याल रखने वाला कोई भी नहीं है अविनव ने निराश होते वे कहा तुम अपनी माँ की चिंता मत करो उन्हें तुमारा दोस्त आरुन समाल लेगा तुम बस मेरे साथ चलो और इस बहारी दुनिया को देखो मैं तुमें अपने साथ अपने फायदे के लिए नहीं रखना चाता हूँ बलकि इसलिए रखना चाता हूँ क्योंकि तुम मेरे साथ रहोगे तो मैं तुम पर अपना पूरा ध्यान दे सकूँगा पर ना ना जाने मुझे उस मणी को ढूनने में कितना समय लग जाए और तब तक कौन सी संगती तुमें किस ओर लेकर चली जाए कुछ पता नहीं वासू ने अविनव को समझाते हुए का इतने में ही अविनव की माँ शान्ती दौरती वी चली आई आप माँ को पिताजी के बारे में कुछ भी मत बुलिये गा या फिर आप यहाँ मुझे अपने साथ ले जाने के लिए आए हैं अभी ये भी आप उनसे मत कहिएगा अविनव ने वासू से कहा शान्ती काफी खुश थी क्योंकि अविनव जिस खुशे में गया था अब उसका खुशा शान्त हो गया था शान्ती ने आते ही मुश्कुराते हुए अविनव से कहा बेटा ये लोग कौन है? यहां से ले जानी के लिए हैं। अभिनव ने बात बनाते हुए अपनी माँ शान्ती से कहा। शान्ती कुछ देर के लिए उदास हो गई क्योंकि उसे लगा कि उसका बेटा अब उसकी नजरों से दूर हो जाएगा। लेकिन ये तुम्हें लेकर कहां जाएंगे। शान्ती ने उत्सुकता से पूछा। हम आपके बच्चे को जीवन और जीवन से जुड़ी कई प्रकार के सिख्षा देना चाते हैं। नएने अनववर देना चाते हैं और इसलिए अगर आपकी इसाज़ज़त हो तो हम इने अपने साथ ले जाना चाते हैं। वासु ने अविनव की मां शान्ती को समझाते हुए का। शान्ती अनमने मन से ही सही लेकिन वासु की बात मान गई थी. क्योंकि कहीं на कहीं मन ही मन में वो भी अविनव को इस गाउं से दूर भेजना चाहती थी. शांती को भी ये लगता था कि अगर अविनव यहां रहेगा तो वो जुर्म की दुनिया में खुश जाएगा और आने वाले समय में अपने पिता की तरह बन जाएगा इसलिए ना चाहते हुए भी शांती वासु की बात मान गई दम्यंती को ये सारी चीज़े बुरी लग रही थी क्योंकि अब वासु और उसके बीच में अविनव आ गया था अंदर ही अंदर दम्यंती का बहुत बुरा हाल था और उसका खुशा अंदर ही अंदर उबाल मार रहा था तब ही वासू ने अविनव से कहा तुम अपने पिता से बिलकुल ही अलग हो तुम्हारे पास खड़े होने से एक अलगी उर्जा का ऐसास होता है जहां तुम्हारे पिता गलत कामों में लगे रहते थे मैं ऐसा लग रहा है तुम उनसे कोसो दूर भागते हो मैंने अपने जीवन में अपने पिता से कम और अपनी मां से ज्यादा सीखा है मैंने क्या सीखा है ये तुरन तो बता नहीं सकता लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूँ कि मेरी मां ने मुझे हमेशा अच्छी सिख्षाई दी है अभिनव ने गर्व के साथ वासू से कहा वहीं दम्यंती जो काफी देर से अंदर ही अंदर परिशान हो रही थी बोली अब अगर सब हो गया हो तो अब हमें हां से निकलना चाहिए वासू क्या तुम मणी को भूल गए हो वासू ने दम्यंती के आँखों में जब गुस्सा देखा तो उसने दम्यंती से कहा मैं कुछ भी नहीं बूलाऊं दम्यंती लेकिन तुम्हें मेरे साथ इस तरह जीने के आदट डालनी होगी तब ही दम्यंती वासू को अकेले में लेकर गई और गुस्से में बूली वादा पुरा करने और लोगों का भला करने में लग गए हूँ वासू पहले तो दम्यंती की बात शांती से सुनता रहा और फिर दम्यंती की तरफ से चहरा फेर कर वासू ने कहा मैं कभी भी अपने लक्ष को भूलता नहीं हूँ लेकिन अब मेरे साथ लक्ष में मेरा सिर्फ एक नहीं बलकि दो सार्थी होंगी अविनम मेरा नया सार्थी वासु ने अपनी बात कही और वहां से निकल गया दम्यंती वहीं पर खड़ी कुछ देर सोचती रही वासु क्या कर रहा था और क्या चाहता था उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था तो अब हमें यहां से चलना चाहिए क्योंकि अगर मैंने जरा भी देर की तो मैं अपने लक्ष से उतना ही दूर हो जाऊंगा अभिनव ने भी अपनी तलवार उठाई और चलने के लिए तयार हो गया दम्यंती भी वापस आ गई और साथ चलने लगी और वहीं जैसे ही अभिनव जाने लगा उसकी मां का रो रो कर बुरा हाल होने लगा अभिनव ने कुछ देर मां को समझाया और समभाला और कुछ देर बाद फिर से तीनों लोग गाउं से बाहर की उड़ जाने लगे हमें किसी दूसरे रास्ते से निकलना होगा क्योंकि गाउवालों ने अगर मुझे गाउं से बाहर जाते हुए देख लिया तो वो हमारा रास्ता रोक लेंगे कुछ देर चलने के बाद अभिनव ने वासू से कहा क्यों तुमने भी अपने पिता की तरह गाउवालों के साथ चलकी आया क्या ताने मारते हुए दमयंटी ने कहा नहीं मैं तो बस अपने पिता की घलितियों की सजा पा रहा हूं अविनव ने दमयंटी को जवाब दिया वासू अविनव और दमयंटी एक साथ पहाड़ी के रास्ते से बाहर निकलने लगे और जैसे ही वह गाउं से बाहर वासु ने जैसे ही देखा कि अविनव ने तलवार उठाई थी वह आविनव से बोला हर मसले तलवार से हल नहीं होते अक्सर हम जब जब जवानी के जोश में होते हैं वह में लगता है हमारा सबसे बड़ा हथियार तलवार ही है लेकिन असल में हमारे विचार, हमारी भाषा, हमारी सोच, हमारे सबसे बड़े हथियार बन सकते हैं वासु ने समझाते वे अविनव से कहा ये लोग न तलवार की भाषा समझते हैं आपके विचार, आपकी सोच से इन्हें कोई मतलब नहीं है अविनव ने वासु से गुस्स जाएगा काफी देर तक गाउवाले चिलाते रहें और अपनी बात पर अड़े रहें फिर वासु ने सभी को शांत कराते हुए का आप सब एक बेटे को उसके बाप के किये हुए की सजा देना चाहते हैं और उस बेटे के जीवन पर विराम लगा देना चाहते हैं क्या अगर आपके बेटे को आपके पापों की सजा मिलती है तो आप सब को खुशी मिलती तू कौन है और यहां इस अविनव को लेने क्यों आया है क्यों तू इसकी मदद करना चाहता है जरूर तुझे भी इसके बाप ने भेजा होगा गाउवालों ने चीखते हुए वासु से कहा हा मुझे इसके बाप नहीं भेज़ा है और इसके बारे में मुझसे एक वादा भी लिया है जिसे निभाने के लिए ही मैं यहां पर आया हूं। वासु ने गाउवालों से कहा और गाउवाले ध्यान से सुनने लगे। जैम ने मुझसे खुद कहा है यि उसने अपने जीवन म लेने के लिए आया। वासु ने गावालों को पूरी कहानी बताई। गावालों को नहीं वासु की बात पर भरोसा था और नहीं वो अविनव पर दया दिखाना चाहते थे। ऐसे में उन्हों ने अपने हत्यार हाथ में उठा लिया और बोले। अगर तुम अविनव को लोग नहीं माने तो वासु ने कहा ये मत भूलो मैंने ये अस्त्र सिर्फ दिखाने के लिए नहीं रखे हैं बलकि इन्हें चलाना भी जानता हूं और तुम लोग मुझे इसके लिए मजबूर मत करो। वासु के हाथ में भाला देख कुछ लोग पीछे हट गए वहीं कोई हमले को अविनब समझ नहीं पाया और जैसे ही उस पर दूसरा हमला होने वाला था वासु ने उस हमले को रोक लिया और उस हमलावर की गरदन पर भाला रख कर कहा मैं एक राजकुमार के तोर पर नागरिकों पर कभी भी अस्तर नहीं उठाता हूं लेकिन आज तुम ल का अविनब की तलवार चलने के कारण उस वैक्ति की बाह में ख्रोच आगी और खुन्बैने लगा कई गावालों ने मिलकर एक साथ वासू और आविनब पर हमला की है लेकिन वासू ने गाउवाले से खुट का बचाब किया और किसी पर भी खुद से हमला नहीं किया अविनव ये देख आशर चकित था और वासू से बोला आखिर तुम अपने दुश्मन को छोड़ कैसे सकते हो ये सब हमें मारना चाते हैं और तुम इनके हमले का जवाब इनके उपर आक्रमन करके ना देकर सिर्फ खुद का बचाव कर रहे हो ये वो लोग है जिनका तुम्हारे प्रती और एक राजकुमार के प्रती घुस्सा है और एक राजकुमार का करतब वे है कि वो अपने नागरिकों के घुस्से का वहन करें ना कि उनके घुस्से का उत्तर घुस्से में दे मैं अभी अपने नागरिकों का घुस्स वासु ने मुस्कुराते हुए कहा। जब काफी देर तक लड़ाई होने के बाद गाउवाले वासु का कुछ नहीं कर पाए तो थोड़ी देर बाद वो भी शान्त हो गए। वासु को तो एक भी चोट नहीं आई लेकिन अविनव को कई खरूच के निशान आये थे। तब ही वासु ने देखा कि एक गाउवाले ने दम्यंती की गरदन पर तलवार रखी हुई थी और उसने कहा अब चलो क्या अब भी तुम इस अविनव को अपने साथ लेकर जाओग तुम लोग ये बेवकूफी न करो, अगर तुम लोगों ने उसके साथ कुछ भी किया, तो अच्छा नहीं होगा। अरे तुम्हें जो करना है कर लो, हम तो इसे तब ही छोड़ेंगे जब तुम इस अविनव को साथ नहीं ले जाओगे। गाँवाले ने घुस्से में कहा, आखिर वासू अब गाँवाले के क्रोध से दम्यंती को कैसे बचाएगा, क्या विनव का गाँव से निकलना मुश्किल हो जाएगा, क्या दम्यंती की मौत हो जाएगी या वासू एक बार फिर से दम्यंती को बचा लेगा, क्या विनव व वासू के लिए उन गाउवालों से दम्यंती को बचाना बहर आसान था लेकिन वासू किसी भी गाउवाले को नुकसान नहीं पहुचाना चाहता था इसलिए काफी देर तक वासू गावालों से विनिती करता रहा लेकिन गावाले वासू की बात मानने को राजी नहीं हुए आखिरकार कुछ देर बाद वासू ने अपना भाला लिया लंबी छलांग लगाई और हवा में उड़ते हुए उस आदमी के सिर पर एक लात मारी जिसने दम्यंती की गरदन पर तलवार रखी थी वो आदमी खड़ा खड़ा ही गिर गया और उसके नाक से खुन गिरने लगा तुम मुझे इतना कमजोर समझते हो मैंने बहुत देर तक सैयम से काम लिया लेकिन अब जब तुम लोग मानने को ही तैयार नहीं हो तो फिर मुझे ऐसा ही कुछ करना पड़ेगा वासू ने गाउवालों की तरब भाला दिखाते विका अब गाउवाले डर गए थे और धीरे धीरे पीछे हटने लगे अबिनव ने वासू से कहा कि आप से वो मनी को ढूणने में वासू की मदद करेगा और हमेशा ही एक छोटे भाई की तरह वासू की एक भुजा बन कर रहेगा वासू, दम्यंती और अबिनव मनी को ढूणने के लिए पहाड़ियों को पार करते हुए चले जा रहे थे काफी दूर चलने के बाद तीनों लोग एक गाउं में पहुँच गये और वासू ने कहा क्योंना हम इस गाउं में ठहर कर कुछ देर आराम कर लेते हैं क्योंकि अभी हमें काफी दूर तक जाना है अविनव और दम्यंती वासू की बात मान कर एक जगह पर बैठ गए और आराम करने लगे तब ही कुछ लोगों की जोर-जोर से चिलाने के आवाज आने लगी दम्यंती अचानक से शोर सुनकर उड़ गई और बुली हमें यहां से निकलना चाहिए क्योंकि मुझे लगता है इस गाउं में कोई संकट है और अगर हम फिर से यहां फस गये तो मनी तक नहीं पहुच पाएंगे वासू ने दम्यंती की ओर देखा और मुस्कुराते वे बोला तुम हमेशा दूसरों की मदद करने से दूर क्यों भाग दियो दम्यंती अगर यहां पर कोई संकट है तो हमें उस संकट से बचने के लिए गाउवालों का साथ देना चाहिए दम्यंती ने घुसे में मुझ बनाया और कुछ भी नहीं बोली तब ही वहां से चिलाता हुआ एक आदमी गुजरा और बोला अरे जल्दी से चिप जाओ यहां से भाग जाओ नहीं तो वो भेडिया तुम सब को खा जाएगा वो आदम खोड भेडिया है उसके सामने जो भी आता है वो उससे छोड़ता नहीं है वासु ने जैसे ही यह सुना उसने अपना भाला उठा लिया और अविनव की ओर देखा अविनब ने भी वासू की और देखकर अपनी तलवार हाथ में उठा ली पूरे गाउं में सननाटा था और हर किसी के दर्वाजे बन थे एक भी इंसान गाउं की सड़क पर नहीं था वासू ने छुपकर देखा तो एक खुंखार भेडिया वासू की और बढ़ता चला आ रहा था ये भेडिया है या फिर भेडिया के वेश में इंसान वासू ने डरते हुए का वासू की सासे बहुत तेज चल देए थी क्योंकि उसने एक ऐसा भेडिया देख लिया था जो देखने में ही भेंकर लग रहा था इस भेडिया का चहरा इंसान जैसा था और वहीं इसका धर भेडिय का था दात नुकिले थे जिसमें खुन लगा हूँआ था अविनेब ने भी जब उस भेडिया को देखा तो वो भी डरते हुए बोला अमेहांसे निखलना ही चहिए, नेहीं तो यह हमें खा जाएगा वासू कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला, नई नई हमेहांसे तो भाग जाएंगे, लेकिन इन गावालों का जीवन संकट में आ जाएगा न जाने कब से ये लोग इसी संकट से गुजर रहें और हमें इनकी मदद करनी चाहिए। अविनाम अन्माने ढंक से ही सही लेकिन वासू की बात मान गया। दम्यंती ने साफ इंकार करते हुए खा। तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगे वासू। मैंने देखा है जबसे तुम इस मणी की खोज में निकले हो तुमने मणी की तरफ कम दूसरों की मदद की और ज्यादा ध्यान दिया है। वासू ने दम्यंती की और घूर कर देखा और बोला दम्यंती अभी ये वक्त पहस करने का नहीं है बलकि इन गाउवालों को इस संकट से बचाने का है। खुद की चिंता छोड़कर गाउवालों और लोगों को ही बचाते रहे न। दम्यंती ने बुदबुदाते हुए का वासू ने दम्यंती की बात को अंसुना कर दिया। वो खुंखार भीडिया और भी पास आगया और वासू ने अविनव को इशारा किया। जैसे वासु ने इशारा किया, अविनव और वासु दोनों ही हाथ में तलवार और भाला लिये उस भेडिये के सामने आगे। भेडिया वहीं रुख गया और गौर से इन दोनों को दिखने लगा। वहीं रुख जा और अगर तु जरा सा भी आगे बढ़ा, तम तुझे मार देंगे। वासु ने उस भेडिये से कहा। भेडिया गुस्से में गुराया और वासु ने भाला उसकी तरफ कर दिया। गावाले घर के अंदर से छुप कर ये सब देख रहे थे और मनी मन सोच रहे कि आखिर ये दोनों काम थे जो बिना डरे भेडिये के सामने खड़े थे। धीरे धीरे वासु ने भेडिये की ओर कदम बढ़ाए और भेडिया एक-क कदम पीछी हटने लगा। जैसे जैसे वासु भेडिये की तरफ बढ़ा भेडिया वहां से भाग किया। जिसके बाद गावाले अपने अपने घरों से बाहर निकले और वासू और अविनव को देखकर हैरान रहे गए। आप तो हमारे लिए किसी देव से कम नहीं है। आज आपने हमें कितने बड़े संकट से बचा लिया है। गावालों ने हाथ जोड़ते हुए वासू से कहा। हर कोई वासू और अविनव की तारीफ कर रहा था। वही वासू को ये समझनी आ रहा था कि आखिर बगैर कुछ किये वो भेडिया भाग क्यों गया। वासू ने गावालों से कहा। आप सब थोड़ा शांत हो जाइए। मैं कोई देवता और भगवान नहीं हूँ बलकि आपकी तरह एक आम इनसान हूँ। लेकिन मुझे ये बताए कि आखिर ये भेडिया मुझे देखकर भाग क्यों गया। वासू की बात का जवाब किसी के पास नहीं था। तभी वासू ने दूसरा प्रश्न किया। क्या ये भेडिया अकसर यहां आता है और आप लोगों को परिशान करता है। क्या आप इस भेडिये के बारे में कुछ बता सकते हैं। वासु ने पूछा, ये भेडिया नहीं बलकि आदम खोर है, वो दुष्ट सुल्तान ने इसे पाल रखा है, और वो सुल्तान हम गाउवालों को तंग करने के लिए इसे भिशता है, ताकि हम गाउवाले यहां तो यहां पर अपना सब कुछ छोड़ कर भाग जाए, या फिर ह मुझ सुल्तान के दास बन जाए, एक गाउवाले ने वासु को बताया, लेकिन ये सुल्तान आप सब को यहां से भगाना क्यों चाता है, क्या ये जमीन उसकी है, अविनम ने घुस्से से पूछा, नहीं नहीं ये जमीन तो हमारी है, और वो खुद बाहर चाकर यहां बसा ह हम और हमारे पूरवज न जाने कब से, सदियों से, यहां पर रहते आ रहे हैं, लेकिन वो सुल्तान अभी कुछ साल पहले ही आया है, और हमारी जमीन पर कबजा करना चाता है, हमें तलवार और इन आदम खोर बेडियों से डरा कर भगाना चाता है, धीड में से एक आदमी चिलाते हुए का, तो आप लोगों ने इस सुल्तान का विरोध क्यों नहीं किया, अविनब ने एक बार फिर घुस्से से पूछा, वासु कुछ भी बोल नहीं रहा था, और सिर्फ गावालों की बाते सुन रहा था, तब ये गावाले ने कहा, इस गावों के मुकिया और सर लंग रह गया, दम्यंती वासु का चहरा देख रही थी और वो अंदर यंदर यहीं चाती थी कि वासु गावालों को ना बोलकर यहां से आगे बढ़े, दम्यंती ने वासु को समझाते वे गा, देखो वासु मैं जानती हूँ तुम हर किसी की मदद करना चाते हो, लेकिन अभी वो वक्त नहीं है न, जब तुम हर किसी की मदद करो, तुम्हे अपने लक्ष पर भी ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर तुम ऐसे अपने लक्ष से भटकते रहे, तो तुम कभी उस मणी को नहीं पा सकोगे, वासु भी जानता था, दम्यंती जो कह रही थी, वो सही बात थी, वासु कुछ देर सोचता रहा, मेरी बात को समझने की कोशिश करो, मैं खुद चाती हूँ कि हमसे जितनी मदद हो से के हम दूसरों की करें, लेकिन उससे पहले हम खुद की मदद तो कर ले, क्योंकि अगर आखरी में हमारे पास कुछ नहीं होगा तो, तो हमारी मदद की जरूरत है, जो किसी ने किसी कारण से परेशान ही है, लेकिन हम सबको तो खुश नहीं कर सकते हैं, हम सबकी मदद तो नहीं कर सकते हैं, तो मैं थोड़ा सा अपने बारे में भी सोचना होगा, थोड़ा स्वारती बनना होगा, यूँ भावुक होकर कुछ करोगे त तो तुमें कुछ मिलने वाला नहीं है और वैसे भी आजकल भलाई का जमाना नहीं है जो भलाई करता है अक्सर उसी का नुकसान होता है। दम्यंती ने वासू को समझाते हुए कहा। दम्यंती सिर्फ चाहती थी कि वासू अपने लक्ष से भटके नहीं और जो उसे पाना है वो उसे पाले। जितनी जल्दी हो सके वासू वो मणी हासिल कर ले। दम्यंती वासू को जीतते हुए देखना चाहती थी। वो वासू को लक्षे तक पहुंचते और उसके सपने को पूरा होते देखना चाहती थी। इसलिए वो बार-बार वासु को समझा रही थी। वहीं गावालों के मन में एक उम्मीद जग गई थी कि वासु सुल्तान से गावालों की रक्षा करेगा। कुछ देर बाद गावाले पूजा की थाली ले आएं और एक साथ पूजा करने के लिए खड़े हो गये। अविनव ने गावालों से हैरान होते हुए पूछा, अरे आप लोग ये सब क्या कर रहे हैं ये पूजा की थाली और ये सब किसके लिए। ये सब आपके लिए हैं, आप तीनों ही हमारे लिए भगवान की तरह हैं और आप इस सुल्तान से बचने के लिए हमें आप जैसे भगवान मिल गांगे और अगर आप जैसे भगवान साथ हैं तो हमें किसी भात की कोई चिंता नहीं है गाँवालों ने मुस्कुराते हुए अभिनव से कहा वासू और अभिनव को गाँवालों ने भगवान माल लिया था वहीं अभिनव ने गाँवालों की बात से इंकार करते हुए कहा देखिए आप सब को ये गलत हमी है हम कोई भगवान नहीं बलकि आप ही की तरह इंसान है तब ही भीड से एक आदमी निकल कर सामने आया और बोला हम तो जानते हैं कि आप भगवान है और आपको हम लोगों की रक्षा के लिए भीजा गया है हमारे गुरू जी ने ये बताया था कि किसी दिन एक ऐसा वीर इस गाउ में आएगा जिसे हमने पहले कभी नहीं देखा होगा और उसके आने भर से ही ये आदम खुर वेडिया अपने रास्ते से वापस लोट जाएगा और वो ही हमें सुल्तान से भी आजादी दिलाएगा तब ही गाउवालों के बीच वासू आ गया और गाउवाले वासू अविनव और दम्यंती की जोर जोर से जैजेकार करने लगे वासू ने भी अविनव की ओर देखा और इशारों में पूछा ये सब क्या है अविनव वासू के नजदीक आया और बोला इन लोगों ने हमें अपना भगवान माल लिया और इनके हिसाब से हम इनकी रक्षा करने के लिए और उस सुल्तान को खत्म करने के लिया है तो तुमने इन्हें बताए नहीं कि जो ये सोच रहे हैं वो सच नहीं है वासू ने हडबडाते हुए अविनव से पूछा मैंने ये सब बता दिया लेकिन ये मानने को तैयार नहीं है और इनके हिसाब से हम इनके भगवान है बस और मुझे लगता है नहीं है कि ये लोग इतनी असानी से मानने वाले अविनव ने वासू से कहा वहीं गावाले वासु की आरती उतार रहे थे और थोड़ी देर बाद वासु ने हाथों से इशारा करके सभी को रुकने को कहा गावाले शान्त हो गे और वासु बोला देखिए मैं यहाँ पर कोई भगवान बन कर नहीं आया मैं तो बस ठक गया था तो यहाँ पर विश्राम करने लगा और तब ही मैंने वो भेडिया देखा तो मैंने आप लोगों की मदद की लेकिन मैं अब और यहाँ नहीं रुक सकता हूँ वासु ने साफ इंकार कर दिया था जिससे गावालों के चेहरे उतर गए थे अभी तक जिन चेहरों पर खुशी की लाली थी अब वही चेहरे जुलस के थे और तब ही एक महिला आगे आई और बोली वो हमें अपना गुलाम बना लेना चाहते लेकिन क्या तुम तब भी हमें नहीं बचाओगे वाशु कुछ देर सुनता रहा और फिर कुछ देर बाद महिलाओं ने अपनी चोट के निशान वाशु को दिखाने शुरू कर दिये वाशु सब देखकर सुन सा हो गया था क्योंकि महिलाओं को काफी चोट लगी थी जिसके बाद पुर्षों ने अपने शरीर को दिखाने की कोशिश की, तो वासू बोला, तुम लोगों की उम्र क्या है? उन वेक्टियों में से किसी ने अपनी उम्र 25 बताई, तो किसी ने 26, लेकिन हर कोई 30-40 साल की उम्र से कम नहीं लग रहा था. वासू ने हैरानी से पूछा, आखिर ऐसा क्यों की तुम लोग अपनी उम्र से पहले बड़े लगने लगे हो? गाउवाले रोने लगे और एक गाउवाले ने कहा, वो हमारे पानी में, हमारे अन में और हमारे इंसानों में किसी ने किसी प्रकार की दवाई मिलाई है, और उस जोड़ कर बोली, बेटा, अब बस तुम ही हम लोगों का सहारा हो, क्योंकि अगर उस सुल्तान का कहर समाप्त नहीं हुआ, तो एक दिन वो हमारे इन पूरवजों की जमीम पर कबजा कर लेगा, और फिर वो यहाँ पर अपने मन माने डंग से रहाच करने लगेगा, वासू उस बुड़ी मा का हाथ पकड़ा, और बोला, आप हाथ मत जोड़िये, मैं जरूर आप सब की मदद करता लेकिन इस वक्त मैं मजबूर हूँ, आप मुझे माफ कीजिये, वासू की आँखे नीचे जुगी हुई थी, और गाउवाले वासू की मदद के इंतजार में खड़ के लिए सुनते रहिए श्रापित राजकुमार सिर्फ पॉकेट एफेमपार